जरूरी है कि तमाम लोगों को कनेक्ट करें, जितने भी लोग हैं उन्हें पर्सनली इनवाइट करें। जो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री का हिस्सा नहीं है उन्हें तो खास निमंत्रण देकर के आज आप इस जूम की सेमिनार को उन्हें जो है ज्वाइन करने के लिए प्रेरित करें। निश्चित तौर पे ये आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सेशन शामिल होने वाली है और मैं उसके लिए हम सभी जो है पूरी training and business development team तैयार है। क्यों हरीश जी? जरूरी है कि तमाम लोगों को
आज का जो ट्रेनिंग सेशन है डियर फ्रेंड्स फेसबुक के ऊपर लाइव हो चुका है। यहाँ पे मौजूद सभी लीडर्स से मेरी रिक्वेस्ट है, आपको एक से दो मिनट का समय दिया जा रहा है, जल्दी से जल्दी अपने फेसबुक पेज पे जाइए और कीवा इंडस्ट्रीज का जो फेसबुक पेज है उस पे जाके आज के इस वेबिनार को अपने फेसबुक पेज के थ्रू ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसको पहुंचाइए, क्योंकि जितना ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप इस वेबिनार को पहुंचाएंगे उतना ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन आपके जानने पहचानने वाले लोगों तक पहुंचेगी और जितना ज्यादा इंफॉर्मेशन उनको मिलेगी उतना ज्यादा आप अपनी जिंदगी में तरक्की करने वाले हैं।
वन।
तो आज के इस वेबिनार को स्टार्ट करने के लिए मैं इनवाइट करना चाहूंगा, he is none other than हमारी कंपनी के national product and business development trainer और आज के इस प्रोग्राम के होस्ट मिस्टर हरीश ठाकरान जी को।
Thank you very much और गुड मॉर्निंग एवरीवन। मैं हरीश कुमार अपनी ट्रेनिंग टीम प्रदीप जी, सत्या जी के साथ आप सबका welcome करता हूं। और सबसे पहले आपको कीवा मैनेजमेंट करण गोयल जी की तरफ से, हमारी ट्रेनिंग टीम की तरफ से आप सबको दीपावली की, गोवर्धन पूजा की, भैया दूज की, विश्वकर्मा डे की हार्दिक शुभकामनाएं। और ये फेस्टिवल सीजन है, त्योहारों का समय है और त्योहारों के समय में आप लोग यहाँ पे मौजूद हैं। अभी हमारा आंकड़ा 400 प्लस हो चुका है और मुझे पूरी उम्मीद है कि जैसे हमारा सेशन बढ़ेगा इस संख्या और ज्यादा होने वाली है। तो ज्यादा समय ना खर्च करते हुए, जैसा हमने आज आपसे वादा किया था, आज का जो टॉपिक है, कंटेंट है, आज हम बात करेंगे ट्रांसफॉर्म कैसे करें लाइफ को, जिंदगी में कैसे बदलाव लेके आए, बुलंदी की तरफ हम कैसे बढ़े, तो बुलंदी की तरफ हम कैसे बढ़ सकते हैं ये जानने के लिए उसमें क्या-क्या हमें करना पड़ेगा, उन पॉइंट से बात करने के लिए मैं आपके बीच में इनवाइट करना चाहूंगा हमारे बहुत ही डायनामिक, एनर्जेटिक और बहुत डिमांडिंग, बहुत शानदार आप सबके चाहिए थे मिस्टर प्रदीप सिंह राठौड़ जी को। प्रदीप सर welcome.
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much Harish sir, बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे पहले तो जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं आप सभी को मैं प्रदीप सिंह राठौर, कीवा इंडस्ट्रीज का national product and business development trainer, आप सभी को कीवा इंडस्ट्रीज की तरफ से, डॉक्टर करण गोयल सर की तरफ से दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं। और I hope, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने अपनी इस दिवाली को बहुत ही बेहतर ढंग से सेलिब्रेट किया होगा, बहुत ही बेहतर ढंग से मनाया होगा। और पूरी कंपनी की तरफ से, कीवा की पूरी ट्रेनिंग टीम की तरफ से, कीवा के मैनेजमेंट की तरफ से मैं ऐसी शुभकामनाएं देता हूं और मैं आशा करता हूं कि आपकी आगे आने वाली दिवाली भी बहुत ही बेहतर होने वाली है और आपकी जो जिंदगी है उसमें सही मायने में रोशनी और खुशियां आने वाली है। जितने भी लोग आज यहाँ पर मौजूद है, लगभग 400 अस्सी लोग मुझे यहाँ पर सुन रहे हैं। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कितने लोग मेंटली और फिजिकली, मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से आज के इस डेढ़ घंटे के वेबिनार को, आज के जबरदस्त ट्रेनिंग प्रोग्राम को सुनने के लिए तैयार हैं। सबसे पहले तो मैं आप सभी की अनुमति चाहूंगा कि आज के ट्रेनिंग प्रोग्राम को स्टार्ट किया जाए और कितने लोग मेंटली और फिजिकली आज के इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को सुनने के लिए तैयार हैं। जो लोग मुझे फेसबुक पे सुन रहे हैं और जो लोग मुझे जूम पे देख रहे हैं, मेरी सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज एक बार चैट बॉक्स के अंदर यस लिख करके बताइए, ताकि मुझे पता चले कि आप सभी लोग मेंटली और फिजिकली और मानसिक शारीरिक रूप से जो है आप आज के इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को, जबरदस्त ट्रेनिंग प्रोग्राम को सुनने के लिए तैयार हैं। और मैं एक बार हरीश जी से पूछना चाहूंगा, क्या सभी लोगों के कमेंट्स जो हैं वो बराबर आ रहे हैं?
Yes sir, yes sir, definitely बहुत शानदार कमेंट्स आ रहे हैं।
यश की बारिश होनी चाहिए ताकि मुझे लगे कि दिवाली के बाद, आज दिवाली के बाद आप लोग बहुत ज्यादा उत्साहित हैं अपनी जिंदगी को रोशन बनाने के लिए, अपनी जिंदगी में खुशियां भरने के लिए। तो डियर फ्रेंड्स, आज के इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप सभी का मैं वापस से दोबारा से स्वागत करना चाहूंगा और आप सभी अपने कीमती समय में से ये समय निकालकर यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, तो सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम है प्रदीप सिंह राठौर और कीवा इंडस्ट्रीज के अंदर national product and business development trainer हूं। और डियर फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि खुशियों का त्योहार है, चारों तरफ खुशियों के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं और हम अपनी जिंदगी में खुश रहना भी चाहते हैं। लेकिन आप सभी लोग जानते हैं कि अभी जो वक्त चल रहा है उसमें खुशियों के साथ साथ एक बहुत ही खास खबर भी आप लोग जानते हैं, खास चीज हमारे देश के अंदर क्या दुनिया के अंदर चल रही है और बार बार उन खबरों को, उन न्यूज को हम लोग टीवी पे, न्यूज़पेपर के थ्रू, मोबाइल फोन्स के थ्रू अलग अलग जगहों से हम पढ़ते भी हैं और वो खबर है कोरोना वायरस के बारे में। डियर फ्रेंड्स, हम लोगों के मन में एक आस थी, एक उम्मीद थी कि ये जल्दी खत्म होगा, लेकिन जल्द खत्म नहीं हुआ। हम लोगों को उम्मीद थी कि अब इसका प्रभाव थोड़ा सा कम हो रहा है, लेकिन जिस तरीके से अचानक से इस वायरस का प्रकोप जो है वापस से बढ़ने लगा है, वापस से बहुत ज्यादा पॉजिटिव केसेस हमारे देश के अंदर अचानक से आने लग गए हैं और वापस से हम लोग चिंता के अंदर डूब गए हैं। डियर फ्रेंड्स, अब ये चुनौतियां का, इस कोरोना वायरस का और हमारी जिंदगी का एक चोली दामन का साथ हो गया है, यानी कि हम इससे दूर नहीं हैं। और बार बार लोग ये कह रहे हैं, हमारे देश के प्रधानमंत्री डब्ल्यू एच ओ का भी ये कहना है कि अब हमें जो जिंदगी अपनी जीनी पड़ेगी, हमें इस कोरोना वायरस के साथ जीना सीखना पड़ेगा। और हमें हमारी जिंदगी में, यानी कि एक तरफ हमारी जिंदगी की रफ्तार बढ़ रही होगी और एक तरफ जिंदगी की रफ्तार के साथ साथ ये कोरोना वायरस भी चल रहा है, यानी दोनों चीजों को हमें साथ लेकर के चलना पड़ेगा। यानी कि समझ में ही आता है डियर फ्रेंड्स, हमारे सामने समस्याएं हैं, यानी कि हमारे सामने प्रॉब्लम्स हैं और हमें प्रॉब्लम्स को फेस करना है। हम चुनौतियों से, परेशानियों से, प्रॉब्लम से भाग नहीं सकते। लेकिन डियर फ्रेंड्स, हर इंसान का जो माइंडसेट होता है वो अलग अलग तरीके का होता है। कुछ लोग जो होते हैं वो परेशानियों से भागते हैं और कुछ लोग जो होते हैं वो परेशानियों में क्या ढूंढते हैं, परेशानियों में, प्रॉब्लम्स में पॉसिबिलिटीज को ढूंढते हैं। कुछ लोग परेशानियों से भागते हैं, कुछ लोग परेशानियों को परेशानियां मानते हैं, लेकिन कुछ लोग परेशानियों में क्या ढूंढते हैं, पॉसिबिलिटीज ढूंढते हैं, संभावनाएं ढूंढते हैं। और पॉसिबिलिटीज से हमें क्या मिलती हैं, अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। अगर आप परेशानियों के अंदर क्या देखेंगे, अवसर खोजने का प्रयास करेंगे तो आपको अपॉर्चुनिटीज जरूर मिलेंगी। डियर फ्रेंड्स, ऐसा ही कुछ एग्जाम्पल हमें हमारे देश के अंदर देखने को मिला। डियर फ्रेंड्स, आप सभी लोग जानते हैं कि कोरोना वायरस आने से पहले हमारे देश के अंदर एक भी एन नाइनटी फाइव मास्क और एक भी पीपी किट नहीं बना करती थी। लेकिन कोरोना के दौरान आप सभी लोग जानते हैं, जब तक ये कोरोना काल रहा, जब तक ये कोरोना का लॉकडाउन चला, आज हमारे देश में हर दिन साढ़े तीन लाख से ज्यादा पीपीई किट और लगभग चार लाख से ज्यादा एन नाइनटी फाइव मास्क का निर्माण हर दिन हमारे देश के अंदर हो रहा है। यानी कि प्रॉब्लम्स में लोगों ने किसको ढूंढा, पॉसिबिलिटीज को ढूंढा, और जब पॉसिबिलिटीज को ढूंढने का प्रयास किया तो उनको क्या मिली, अपॉर्चुनिटीज मिली। बहुत सारे लोगों ने इसको क्या माना, समस्या माना, और बहुत सारे लोगों ने इसको अवसर माना, और जितने लोगों ने इसको अवसर माना वो लोग अपनी जिंदगी में आगे जरूर बढ़े हैं। समझने की बात यह है कि everyone thinks of changing the world, हर कोई दुनिया को बदलना चाहता है, हर कोई कोरोना को खत्म करना चाहता है, जल्दी से जल्दी उम्मीद करते हैं कि कोरोना खत्म हो जाए, हमारी जो जिंदगी है वापस पटरी पे आ जाए, मेरा जो बिजनेस है, मेरी जो जॉब है, या मेरी जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो पहले की तरह बेहतर हो जाए। लेकिन डियर फ्रेंड्स, आप जो हैं, हर कोई दुनिया को बदलना चाहता है, but no one thinks of changing himself, लेकिन कोई भी खुद को बदलना नहीं चाहता। और मैं डियर फ्रेंड्स आपको बताना चाहूंगा, एक सच्चाई मैं आपको बताना चाहूंगा, जब तक आप खुद को नहीं बदलेंगे तब तक आप दुनिया में बदलाव की उम्मीद छोड़ दीजिए। कितने लोग मेरी बात से सहमत हैं? कितने लोग ये मानते हैं कि दुनिया को बदलना बहुत मुश्किल है लेकिन खुद को बदलना बहुत आसान है? कितने लोग मेरी बात को मानते हैं? वो चैट बॉक्स में मुझे यस लिख करके बता सकते हैं कि हमारे लिए ज्यादा जरूरी क्या है। हम लोग दुनिया को बदलने का प्रयास करते हैं, हम दुनिया की परिस्थितियों को ठीक करने का प्रयास करते हैं, हम हर चीज को बदलने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारे लिए खुद को बदलना, अपने आप में बदलाव करना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर हमने अपने आप को बदल लिया तो हम जब खुद को बदल लेंगे तो हमारा नजरिया भी बदल जाएगा, और नजरिया बदल जाएंगे तो हमारा जो प्रॉब्लम्स है उन प्रॉब्लम्स में हम प्रॉब्लम को नहीं ढूंढेंगे, हम उन प्रॉब्लम्स में पॉसिबिलिटीज को ढूंढेंगे, और जब पॉसिबिलिटीज को ढूंढेंगे तो हमें अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली है। कितने लोग मेरी बात से सहमत है? तो मुझे आप सभी का एक्टिवली पार्टिसिपेट पार्टिसिपेशन इस ट्रेनिंग के अंदर चाहिए। ज्यादा से ज्यादा जितने लोग मेरी बात से सहमत है वो मुझे चैट बॉक्स में यस लिख करके बता सकते हैं। जो मुझे जूम पे सुन रहे हैं, जो मुझे फेसबुक लाइव पे भी सुन रहे हैं, ताकि मुझे लगे कि हाँ आज की इस ट्रेनिंग को आप लोग बड़े ही ध्यान से अटेंड कर रहे हैं, क्योंकि आज की ट्रेनिंग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी तक भी अगर आपने इसको शेयर नहीं किया, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि बाद में भी वो इसका ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकें। आगे हम लोग बढ़ते हैं डियर फ्रेंड्स। सबसे पहले हमें खुद में बदलाव करना पड़ेगा, और बदलाव करने के लिए देखिए, बदलाव जो है, परिवर्तन जो है प्रकृति का नियम है। हर किसी व्यक्ति को अपनी जिंदगी में बदलना बहुत जरूरी है, और बदलाव जो है प्रकृति का नियम है। और हम लोग इंसानों में बदलाव की बात करते हैं, हम लोग आपस में बदलने की बात कर रहे हैं कि हर किसी को अपने आप में क्या करना चाहिए, बदलना चाहिए, क्योंकि परिवर्तन जो है वो प्रकृति का नियम है। अगर आपने समय के साथ, परिस्थिति के साथ अगर आपने अपने आप को नहीं बदला, मैं कहता हूं डियर फ्रेंड्स, आप जो है वो वक्त की रफ्तार में बहुत पीछे रह जाने वाले हैं, और ऐसा व्यक्ति अपनी जिंदगी में कभी भी बहुत ज्यादा ऊंचाइयों पे नहीं जा पाता। जिसने अपने आप को फ्लेक्सिबल रखा है, जिसने वक्त के साथ अपने आप को बदलना सीखा है, वो इंसान अपने आप को जिंदगी में बहुत ज्यादा ऊंचाइयों पर ले जा पाता है। लेकिन आज मैं आपको किसी इंसान का एग्जाम्पल देने वाला नहीं हूं। मैं आज आपको, क्योंकि इंसानों से तो आज आपने बहुत कुछ सीखा होगा, आपने अपने आसपास बहुत सारे आपके रोल मॉडल्स रहे होंगे जिनसे आपने बहुत कुछ सीखा होगा, लेकिन आज मैं आपको इंसान से नहीं, आज मैं आपको इस ऐसे पक्षी के बारे में बताने वाला हूं जो पक्षी अपनी जिंदगी में अपनी जिंदगी को किस तरीके से बदलता है, अपनी जिंदगी में आने वाली चुनौतियों का सामना किस तरीके से करता है और फिर किस तरीके से बुलंदियों पे अपने आप को पहुंचाता है, किस तरीके से वो राज करता है, किस तरीके से हम उसके बारे में जानते हैं। आइए उसके बारे में जानते हैं। जितने भी लोग उसके बारे में जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, प्लीज एक बार चैट बॉक्स में मुझे वाई लिख करके बताइए। जितने भी लोग सुनना चाहते हैं वो मुझे वाई लिख करके बताइए, ताकि मुझे पता चले कि हाँ आप लोग सुनना चाहते हैं। जितने भी लोग सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, इंसानों से तो आज तक हमने बहुत कुछ सीखा, लेकिन आज मैं आपको पक्षियों से क्या-क्या सीखने को मिलता है। डियर फ्रेंड्स, परिवर्तन जो है सिर्फ हमारी जिंदगी का हिस्सा नहीं है। चुनौतियां सिर्फ इंसानों की जिंदगी में नहीं आती हैं, चुनौतियां पशु पक्षियों की जिंदगी में भी आती हैं। लेकिन इंसानों से तो हम लोग सीखते हैं, पशु पक्षियों से हम किस तरीके से सीखें, आज मैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूं। और आज मैं एक ऐसे पक्षी के बारे में आपको बताने वाला हूं जिससे आप अपनी जिंदगी में अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, अपनी जिंदगी को बदलने के लिए 360 डिग्री आप अपनी जिंदगी में परिवर्तन ला सकते हैं, अगर आपने उसको सुन लिया, उसको जान लिया और उसको समझ लिया। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, मैं बात कर रहा हूं एक ऐसे पक्षी के बारे में जिसको हम बोलते हैं बाज, ईगल। डियर फ्रेंड्स, बाज जो होता है आप सभी लोग जानते हैं अपनी प्रजाति का सबसे ताकतवर पक्षी होता है। और इसको ताकतवर क्यों माना जाता है? क्योंकि एक तो इसके विशाल पंख होते हैं, इसकी नुकीली चोंच होती है और इसके बहुत ही मजबूत और धारदार पंजे होते हैं। ये तीनों खूबियां, इस पक्षी की तीनों खूबियां, विशाल पंख, नुकीली चोंच और धारदार पंजे, ये सब मिलके इस पक्षी को पूरी दुनिया का सबसे घातक शिकारी बनाते हैं। डियर फ्रेंड्स, इस पक्षी को ये तीन खूबियां, ये तीन चीजें ऐसी होती हैं जो इसको दुनिया का सबसे घातक शिकारी बनाते हैं। लेकिन डियर फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, वक्त जो है वो किसी के लिए नहीं रुकता है। समय का चक्र जो है वो घूमता रहता है और इसीलिए जो समय का चक्र है ये बाज की जिंदगी में भी आता है। और जैसे जैसे समय का चक्र आगे बढ़ता रहता है और बाज जो है अपनी जिंदगी के 40 साल पूरे कर लेता है। डियर फ्रेंड, जैसे जैसे बाज अपने 40 सालों के नजदीक पहुंचता है, 40 साल तक पहुंचते पहुंचते ये शानदार शिकारी, ये जानदार शिकारी जिसको पक्षियों का राजा तक कहा जाता है, ये जानदार शिकारी जो है वो बूढ़ा होने लगता है। यानी कि समय का चक्र इसके लिए भी नहीं रुका, परेशानियां इसकी जिंदगी में आना जो है वो शुरू हो गई।
जिस तरीके से मौजूदा परिस्थिति में चुनौतियां हमारे सामने हैं और चुनौतियां हमारी जिंदगी में आती भी रहती हैं, ये चुनौतियों का सामना बाज को भी 40 साल की उम्र में जब तक ये पहुंचता है तब तक इसको करना पड़ता है। और 40 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते ये क्या हो जाता है, बूढ़ा हो जाता है। और बूढ़ा होने का नुकसान इसको क्या उठाना पड़ता है, क्या खामियाजा इसको भुगतना पड़ता है, आइए इसके बारे में जानते हैं। डियर फ्रेंड्स, जो उसकी नुकीली चोंच थी वो लचीली हो जाती है, वो उतनी मजबूत नहीं रह जाती है, उसके जो विशाल पंख थे वो आपस में चिपक जाते हैं और सिकुड़ जाते हैं, और उसकी तलवार की धार से भी तेज जो पंजे हैं वो अपनी धार खो देते हैं, यानी कि अब उनकी धार भी क्या हो जाती है, कमजोर हो जाती है। जो तीन खूबियों ने इसको पक्षियों का राजा बनाया, इसको एक खूंखार शिकारी बनाया दुनिया का, अब वो तीनों ही खूबियां इसका साथ छोड़ने लग जाती हैं। नुकीली चोंच लचीली हो जाती है, विशाल पंख जो है वो आपस में चिपक जाते हैं, और तलवार की धार से भी तेज जो पंजे हैं वो अपनी धार खो देते हैं। सोचिए डियर फ्रेंड्स, एक पक्षी की जिंदगी में भी 40 साल की उम्र में एक ऐसा समय आता है, वक्त की रफ्तार ऐसी जगह पे जाके उसको खड़ा कर देती है जहां पे ये तीनों खूबियां जाके उसकी कमजोरियों में बदल जाती है। डियर फ्रेंड्स, अब बाज के पास क्या है? डियर फ्रेंड्स, अब बाज के पास सिर्फ क्या है, दो ही विकल्प हैं। अब उसकी जिंदगी में एक ऐसा समय आ गया है, एक ऐसा पड़ाव आ गया है कि अब उसकी जिंदगी में जो है उसके पास सिर्फ दो ही विकल्प हैं, और वो दो विकल्प कौन से हैं, आइए उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहला विकल्प क्या है, मैं आपको बताता हूं। डियर फ्रेंड, सबसे पहला विकल्प है कि या तो वो भूख से दम तोड़ दे, या तो वो क्या कर दे, हार मान ले, चुनौतियों के सामने अपने घुटने टेक दे और स्वीकार कर लिए कि वो भूख से तड़प तड़प के क्या हो जाएगा, मर जाएगा। तो या तो वो भूख से दम तोड़ दे, या फिर क्या करे, या फिर वो चुने 150 दिन का दर्दनाक सफर। उसके पास दो रास्ते हैं, या तो वो भूख से तड़प तड़प के दम तोड़ दे, या फिर 150 दिन का एक दर्दनाक सफर को क्या करे, तय करे। लेकिन डियर फ्रेंड्स, बात जो होता है, एक पक्षी होता है और वो भूख से तड़प के मरना स्वीकार नहीं करता, वो चुनता है 150 दिन का दर्दनाक सफर। वो चुनता है 150 दिन का दर्दनाक सफर, और ये दर्दनाक सफर चुनने के लिए, इस दर्दनाक सफर के 150 दिन को पूरा करने के लिए, इस चुनौती को स्वीकार करने के लिए वो क्या हो जाता है, उड़ जाता है उस शहर से और पहुंच जाता है उस शहर के पास सबसे ऊंचे पहाड़ की सबसे ऊंची चोटी के ऊपर। उस 150 दिन के सफर को, दर्दनाक सफर को तय करने के लिए सबसे ऊंचे पहाड़ की सबसे ऊंची चोटी पर पहुंच जाता है। और अब जानते हैं कि वो 150 दिन का सफर कैसे तय होता है और क्या-क्या कठिनाइयां, क्या-क्या चुनौतियों का सामना उसको करना पड़ता है और क्या-क्या पीड़ा उसको सहनी पड़ती है। डियर फ्रेंड्स, एक पक्षी को क्या पीड़ा सहनी पड़ती है, हम और आप लोग तो इंसान हैं, लेकिन मैं आज आपको बताना पड़ता हूं कि 150 दिन का जो स्ट्रगल, जो चुनौतियों भरा स्ट्रगल उसके सामने है, आइए उसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले उस बाज को क्या करना पड़ता है, मैं आपको बताना चाहूंगा। डियर फ्रेंड्स, वो बाज खुद अपने जो विशाल पंख जो चिपक गए थे, उन पंखों को अपने पंजों और चोंच के सहारे उनको नोच नोच के निकाल देता है। बिल्कुल सही कहानी है डियर फ्रेंड्स, इस पक्षी के बारे में बिल्कुल सही बात मैं आपको बता रहा हूं। वो अपने पंजों और चोंच से अपने पंखों को नोच नोच के निकाल देता है डियर फ्रेंड्स। और उसके बाद दूसरा बहुत ही दर्दनाक काम करता है, फिर उसी चोंच को, जो उसकी इतनी मजबूत चोंच थी, उस चोंच को पत्थर पे पटक पटक के, चट्टान पे पटक पटक के क्या कर देता है, तोड़ देता है। और फिर बारी आती है उसके पंजों की। डियर फ्रेंड्स, उन पंजों को भी पटक पटक के तोड़ देता है और अपने पंजों को पत्थर पे घिस घिस के क्या कर देता है, खत्म कर देता है बिल्कुल। और डियर फ्रेंड्स, ये तीनों काम करने के बाद आपको जानकर हैरानी होगी, वो कई हफ्तों तक, एक दिन तक नहीं, डेढ़ सौ दिन का सफर है, सोचिए, एक दो दिन की, एक सप्ताह की, दस दिन पंद्रह दिन की बात नहीं है, डेढ़ सौ दिन का सफर है। कई हफ्तों तक बिना कुछ खाए पिए लहालहून और घायल हालत में वो अपनी जिंदगी की एक एक सांस के लिए लड़ता है। हो सकता है इस चुनौतियों भरे डेढ़ सौ दिन के सफर में हो सकता है उसको अपनी जिंदगी से भी हाथ धोना पड़ जाए, लेकिन उसने भूख से तड़प तड़प के मरना स्वीकार नहीं किया। उसने स्वीकार किया, चुनौतियों का सामना करके उसने सोचा मैं मरना स्वीकार करूंगा, और इसीलिए कई हफ्तों तक बिना कुछ खाए पिए वो क्या करता है, लहालहून अवस्था में अपनी जिंदगी की एक एक सांस के लिए लड़ता रहता है। ये काम कौन कर रहा है? कोई इंसान नहीं कर रहा है डियर फ्रेंड्स, ये काम एक पक्षी कर रहा है। आप सोचिए किससे हमें सीखने की जरूरत है। आज मैं किसके बारे में आपको बताना जा रहा हूं, आपको एक पक्षी से भी सीखने की जरूरत है किस तरीके से अपनी जिंदगी की एक एक सांस के लिए वो लड़ता है। लेकिन डियर फ्रेंड्स, आगे हम लोग बढ़ते हैं और जानते हैं क्या होता है। समय जो है वो फिर बदलता है। जिस तरीके से समय उसकी जिंदगी में चुनौतियां लेकर के आया, समय एक बार फिर बदला और अब बारी थी उस समय का, उस डेढ़ सौ दिन के जो दर्दनाक सफर थे, उस समय का, उस तपस्या का परिणाम मिलने का। उस डेढ़ सौ दिन की जो तपस्या उसने करी थी, अपने आप को लहालून किया, घायल किया और अपने आप को जो डेढ़ सौ दिन की तपस्या से उसने गुजारा, अब उसके परिणाम का समय आ गया है डियर फ्रेंड्स। और अब उस डेढ़ सौ दिन की तपस्या का परिणाम उसको मिलने लगता है। और डेढ़ सौ दिन की परिणाम में क्या होता है, समय के साथ साथ जैसे जैसे डेढ़ सौ दिन बाद समय आगे बढ़ता रहता है, उसकी जो चोंच थी वो फिर से आने लग जाती है। धीरे धीरे उसके शरीर पे नए पंख आने लग जाते हैं और उसके साथ साथ फिर जो उसे नए पंजों की सौगात मिलती है, यानी वो सारी चीजें प्रकृति से उसे वापस मिल जाती हैं, लेकिन उसके लिए उसको डेढ़ सौ दिन के दर्दनाक सफर से गुजरना पड़ता है। और इसके बाद कुछ दिनों के बाद डियर फ्रेंड्स, आप जानते हैं वो लौट आता है नए पंखों के साथ, नए पंजों के साथ और अपनी तेज, वही पुरानी तेज धारदार चोंच के साथ अगले तीस सालों के लिए वही शानदार और खूंखार जिंदगी जीने के लिए। डियर फ्रेंड्स, या तो वो स्वीकार कर ले कि चालीस सालों में बूढ़ा होके वो भूख से तड़प तड़प के मर जाए, लेकिन या फिर डेढ़ सौ दिन का दर्दनाक सफर तय करके अपनी तीस साल जो जिंदगी है उसको और बेहतर बना सके, और खूंखार बना सके, और शानदार बना सके, और वापस से फिर वो उसी शहर में लौट आता है एक खूंखार शिकारी बनने के लिए, एक शानदार शिकारी बनने के लिए। कितने लोगों को लगता है कि आज की इस बाज से, इस ईगल से आपको सीखने की जरूरत है। बिल्कुल रियल चीज आपको बता रहा हूं, इसमें कोई बनावट नहीं है, कोई झूठ नहीं है। डियर फ्रेंड्स, ये बिल्कुल रियल है कि किस तरीके से आपको एक बाज से, एक पक्षी से सीखने की जरूरत है। अगर आपको सीखने की जरूरत है, मुझे चैट बॉक्स में यस लिख करके बताइए। फेसबुक लाइव पे भी अगर आप मेरे को देख रहे हैं, प्लीज चैट बॉक्स में यस लिख करके बताइए, और मुझे जूम पे सुन रहे हैं तो भी मुझे यस लिख करके बताइए, ताकि मुझे लगे कि हाँ, आज आपको लगे कि हम लोग इंसानों से अगर नहीं सीख सकते हैं तो कम से कम एक पक्षी से तो सीखें कि एक पक्षी जो है किस तरीके से अपनी जिंदगी में एक दर्दनाक सफर को तय करता है और अपनी जिंदगी को किस तरीके से शानदार बनाने के ऊपर काम करता है। और सबसे लास्ट, सबसे खास चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या कहती है। Dear friends, moral of the story क्या है, इसका निचोड़ क्या है? डियर फ्रेंड्स, इसका निचोड़ ये है कि पुरानी यादें, पुराने रीति रिवाज, पुराने तौर तरीके और वो सारी चीजें, वो सारी चीजें जो हमें आगे बढ़ने से रोकती हैं, आज हमें उससे क्या करना है, छुटकारा पाना है। अगर हमने उसके छुटकारा नहीं पाया तो वो चीजें हमें कभी भी आगे बढ़ने नहीं देंगी। और इसके अलावा अगर खास चीज मैं बात करूं, केवल पुराने बंधन जो हैं अगर उनको हम तोड़ दें तो उससे हमें मिल सकती है एक नई उड़ान। अगर पुरानी सोच को, पुराने तौर तरीकों को, पुराने चीजों को अगर हम बदल दें और वक्त के साथ हम अपने आप को बदल लें तो हमें मिल सकती है एक नई उड़ान। और वो नई उड़ान किसकी तरह हो सकती है? बिल्कुल एक बाज की तरह। अगर आप अपनी जिंदगी में एक बाज की तरह उड़ान भरना चाहते हैं, अगर आप अपनी जिंदगी को और शानदार और जानदार और बेहतर बनाना चाहते हैं, तो मैं कहता हूं डियर फ्रेंड्स, अपनी जिंदगी में आने वाली चुनौतियों को, अपनी जिंदगी में आने वाली परेशानियों को डटकर सामना करिए और उन चुनौतियों के अंदर, उन प्रॉब्लम्स के अंदर क्या तलाशिए, पॉसिबिलिटीज को तलाशिए। आज की जो सिचुएशन है, आज की सिचुएशन से आपको ये पता चला किस तरीके से ये कोरोना वायरस ने हमें ये बता दिया कि आज हमारे पास इनकम का सेकंड सोर्स होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारी चुनौतियों को स्वीकार करिए और अपने आप को उसके हिसाब से बदलने का प्रयास कीजिए। इस स्टोरी के थ्रू मैं आज आपको यही बताने का प्रयास कर रहा था। डियर फ्रेंड्स, आपको समझना पड़ेगा, अगर आप लोग जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, यहाँ पे 600 लोग मुझे जूम के ऊपर सुन रहे हैं और बहुत सारे लोग मुझे फेसबुक लाइव के ऊपर सुन रहे हैं। अच्छा, मैं एक सवाल करना चाहूंगा, कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं? मुझे चैट बॉक्स में लिख करके बताइए, कितने लोग अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, सफल कितने लोग होना चाहते हैं? मुझे चैट बॉक्स में यस लिख करके बताइए। जहां पे भी मुझे सुन रहे हैं, जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है, वो सभी लोगों से मैं पूछना चाहूंगा, कितने लोग अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं? चाहे वो आपका व्यापार हो, चाहे आपकी जॉब हो, कुछ भी आप लोग कर रहे हो, आप अपनी जिंदगी के अंदर सभी के सभी लोग, कितने लोग जो है वो कामयाब होना चाहते हैं? चैट बॉक्स के अंदर यस लिख करके बताइए।
ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। जितनी जल्दी जल्दी आपके रिप्लाई आएंगे उतना जल्दी मैं आगे बढ़ूंगा। और क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। यश की बरसात में यहाँ पे देख रहा हूं, यश की बारिश हो गई है, बहुत बहुत शुक्रिया। यही मैं बताना चाहूंगा, थैंक यू सो मच. आप सभी का प्यार, इतना प्यार और सहयोग मिल रहा है, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आगे हम लोग बढ़ते हैं और आप सभी लोग, बहुत सारे लोग, लगभग 123 से ज्यादा रिप्लाई मेरे पास आ चुके हैं। अब सबसे खास चीज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं। यहाँ पे मौजूद सभी लोग अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, लेकिन आज कामयाबी के दो सिद्धांत मैं आपको बताना चाहूंगा, उसको बोलते हैं टू सी का सिद्धांत। किसका सिद्धांत? टू सी का सिद्धांत। आज मैं आपको दो सिद्धांत बताना चाहूंगा, टू सी का सिद्धांत। डियर फ्रेंड्स, टू सी का सिद्धांत क्या कहता है? एक सी तो है चांस और एक सी है चॉइस। क्या है? एक सी तो कहता है चांस और एक सी कहता है चॉइस। चांस और चॉइस का सिद्धांत क्या है, आज इस सिद्धांत को आपको समझने की जरूरत है। और आज अगर इस सिद्धांत को आप लोग समझ गए, दुनिया की कोई भी ताकत आपको इस, आप जहां भी हैं, आप किसी भी क्षेत्र से क्यों ना जुड़े हैं, आपको दुनिया की कोई भी ताकत कामयाब होने से नहीं रोक सकती। डियर फ्रेंड्स, चांस और चॉइस का सिद्धांत क्या है मैं आपको बताना चाहता हूं। आप जितने भी लोग आज मुझे सुन रहे हैं, आप सभी लोग अपनी बचपन में, बचपन में जब आप स्कूल के अंदर थे, अब जब तक आप लोग अपने बचपन के अंदर थे, मैं आपको बताना चाहूंगा, आप सभी लोग अपनी जिंदगी में कुछ ना कुछ बनना चाहते थे अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई डॉक्टर बनना चाहता था, कोई इंजीनियर बनना चाहता था, कोई एडवोकेट बनना चाहता था, कोई बिजनेसमैन बनना चाहता था, कोई आर्मी के अंदर जाना चाहता था, कोई पुलिस के अंदर जाना चाहता था। यानी कि आप सभी ने अपने अपने प्रोफेशन को क्या किया था, चूज कर रखा था। आप सभी बाई चॉइस कोई doctor, engineer, advocate, CO, CA कुछ ना कुछ बनना चाहता था। डियर फ्रेंड्स, आप सभी बाई चॉइस कोई ना कुछ बनना चाहता था, लेकिन बहुत सारे लोग अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग अपने प्रोफेशन के अंदर नहीं जा पाए। जो डॉक्टर बनना चाहते थे वो हो सकता है डॉक्टर ना बन पाए हों, जो आर्मी के अंदर जाना चाहते थे वो आर्मी के अंदर ना जा पाए हों, जो एडवोकेट बनना चाहते थे लेकिन वो एडवोकेट नहीं बन पाए, जो बिजनेसमैन बनना चाहते थे वो बिजनेसमैन नहीं बन पाए, जो एक्टर बनना चाहते थे वो एक्टर नहीं बन पाए, जो मॉडलिंग करना चाहते थे वो नहीं कर पाए। यानी कि आप लोग बाई चॉइस अपनी जिंदगी में कुछ ना कुछ बेहतर करना चाहते थे, लेकिन आज कहीं ना कहीं बाई चांस आप किसी दूसरे क्षेत्र के अंदर आ चुके हो। हो सकता है जो व्यक्ति बिजनेस करना चाहता हो वो आज नौकरी कर रहा हो, हो सकता है जो व्यक्ति आर्मी के अंदर जाना चाहता हो वो आज स्कूल के अंदर टीचर हो, हो सकता है कोई व्यक्ति कुछ और करना चाहता हो वो कुछ और कर रहा हो। यानी कि बाई चॉइस आप अपनी जिंदगी में जो करना चाहते थे अगर आप वो नहीं कर पाए हैं और बाई चांस आप किसी और क्षेत्र के अंदर आ गए हैं, तो आप उस क्षेत्र के अंदर कैसे सफल होंगे, आइए इसके बारे में जानते हैं। और ऐसा यहाँ पे बैठे हर किसी शख्स के साथ हुआ है, क्योंकि 80% लोग ऐसे होते हैं जो बचपन में सोचते तो किसी और चीज के बारे में है, लेकिन असल जिंदगी में वो पहुंचते किसी और क्षेत्र के अंदर हैं। तो बाई चॉइस आप जो बनना चाहते थे अगर वो आप नहीं बन पाए हो, तो बाई चांस आप जहां पे आ गए हैं वहां से आपको सफलता कैसे मिलेगी, आइए इसके बारे में जानते हैं। डियर फ्रेंड, सबसे पहली चीज, अगर आप जीवन में सफलता पाना चाहते हैं तो इसका सबसे आसान तरीका क्या है? अगर आप बाई चांस किसी और बिजनेस के अंदर हैं, बाई चांस अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आप अपनी जिंदगी में सफल किस तरीके से हो सकते हैं, आइए मैं आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहले, सबसे पहली चीज तो यह है कि अपनी चॉइस को अपना प्रोफेशन बनाओ। सबसे पहला काम क्या है सफल होने का? अपनी चॉइस को अपना प्रोफेशन बनाओ। सचिन को अगर क्रिकेट खेलना पसंद है, उसको क्रिकेट खेला, पैशन के साथ खेला, उसको अपना प्रोफेशन बनाया और वो आज कामयाब हो गए। किसी को एक्टिंग करना पसंद था, उसको अपना प्रोफेशन बनाया और वो आज क्या हो गए, बड़े एक्टर बन गए। यानी कि उन्होंने अपनी चॉइस को क्या बनाया, अपना प्रोफेशन बनाया और उस चॉइस को अपना प्रोफेशन बनाया और अपनी जिंदगी में क्या हो गए, कामयाब हो गए। लेकिन अगर आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग अपने प्रोफेशन में नहीं जा पाए हैं तो बाई चांस ऊपर वाले के आशीर्वाद से, समय की वजह से, किसी परिस्थिति की वजह से अगर आप बाई चांस किसी और प्रोफेशन के अंदर आ गए हो तो उसको भी दिल से क्या करो, बाई चॉइस की तरह करो कि मैंने इसी प्रोफेशन को चॉइस किया। अपना माइंडसेट उसको बाई चॉइस की तरह उसके लिए बनाइए कि यही मेरे लिए, यही मेरा करियर है और इसको मैं एज ए करियर लूंगा। और इसीलिए आप अपनी जिंदगी में बाई चांस अगर आप किसी चीज के अंदर आ गए हो और आपने उससे मोहब्बत करना शुरू किया, अगर आपने उस काम से प्यार करना शुरू किया, सोते जागते हर टाइम अगर आपको वही चीज दिख रही है, मैं कहता हूं डियर फ्रेंड्स, दुनिया की कोई ताकत आपको कामयाब होने से नहीं रोक सकती। क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूं, जब तक आप अपने बाई चांस वाले काम को बाई चॉइस नहीं करेंगे, मैं कहता हूं आप कामयाब नहीं हो सकते। क्योंकि या तो अपनी चॉइस को अपना प्रोफेशन बनाओ, अदरवाइज बाई चांस जिस चीज के अंदर आ गए हो उसको बाई चॉइस करना शुरू कर दो। कितने लोगों को मेरी बात समझ में आई, कितने लोग मेरी बात से सहमत हैं, मुझे चैट बॉक्स में यस लिख करके बताइए। जितने लोग मेरी बात से सहमत हैं फटाफट जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी अपने हाथ चलाइए, ताकि मुझे लगे कि रफ्तार जो है मैं देखना चाहता हूं कितने लोग जो हैं वो जल्दी से जल्दी रिप्लाई करते हैं। आपका मुझे पता चलना चाहिए कि अगर आप बाई चांस बाई चांस बहुत सारे लोग जो हैं उन्होंने नहीं सोचा होगा कि बाई चांस मैं बड़े होके इस इंडस्ट्री के अंदर जाऊंगा या ये करियर मेरा होगा या इस काम को करूंगा, लेकिन बाई चांस अगर आप आ गए हैं तो उसको बाई चॉइस करना शुरू कर दिए, उस काम से मोहब्बत करना शुरू कर दीजिए, उस काम से प्यार करना शुरू कर दीजिए। अगर उस काम से आपने प्यार करना शुरू किया, उस काम से मोहब्बत करना शुरू किया, दुनिया की कोई भी ताकत आपको उसमें कामयाब होने से नहीं रोक सकती। सबसे खास चीज डियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ता हूं। बहुत सारे लोगों का यह मानना है कि कामयाब होने के लिए, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कामयाब होने के लिए योग्यता बहुत मायने रखती है, कामयाब होने के लिए कठोर परिश्रम बहुत मायने रखता है। मैं कहता हूं कामयाब होने के लिए योग्यता मायने रखती है, कठोर परिश्रम मायने रखता है, लेकिन ये सारी चीजें जो हैं वो सेकेंडरी हैं।
सारी चीजें जो हैं वो बहुत जरूरी नहीं है, वो जरूरी है। योग्यता, कठोर परिश्रम जरूरी है, लेकिन सबसे ज्यादा जरूरी क्या चीज है, सबसे ज्यादा जरूरी क्या चीज है जो आपको दुनिया के किसी भी क्षेत्र में, आप कहीं भी हो, कोई भी काम क्यों ना कर रहे हो, आपको अगर कामयाब होना है तो योग्यता और कठोर परिश्रम से कहीं ज्यादा चीज जो मायने रखती है वो रखता है सपना। उस काम को करने के लिए आप कितना बड़ा सपना देखते हैं, उस काम से आप कितनी मोहब्बत करते हैं, उस काम को आप कितना अपना मानते हैं, उस काम से आप कितना लगाव रखते हैं, सोते जागते उठते बैठते आप उस काम के बारे में क्या प्लानिंग करते हैं डियर फ्रेंड्स, और उससे आप क्या सपना देखते हैं, यही चीजें आपको कामयाब बनाएंगी। आप उस काम के बारे में कितना सोचते हैं, यही चीजें आपको उस काम में कामयाब बनाएंगी। चाहे आप दुनिया का कोई भी काम क्यों ना कर रहे हैं, कोई भी काम में सफलता आपको योग्यता और कठोर परिश्रम से नहीं मिलेगी। कठोर परिश्रम और योग्यता जरूरी है, लेकिन सबसे ज्यादा जो जरूरी है वो है सपना। उस काम के लिए, उस काम के साथ आपको क्या देखना पड़ेगा, उस काम में कामयाब होने का ड्रीम आपको देखना पड़ेगा, उस काम में कामयाब होने का आपको सपना देखना पड़ेगा। क्योंकि अगर सपना नहीं है, मैं कहता हूं डियर फ्रेंड्स कुछ भी नहीं है। क्योंकि और सपना भी कैसा होना चाहिए, बड़े से बड़ा होना चाहिए, जितना बड़ा हम देख सकते हैं। कोई जीएसटी नहीं है, कोई वैट नहीं है, कोई टैक्स नहीं है। डियर फ्रेंड्स, जितना बड़े से बड़ा सपना हम देख सकते हैं, बड़े से बड़ा सपना देखिए। क्योंकि डियर फ्रेंड्स, जब तक आप बड़ा सोचेंगे नहीं, जब तक आप बड़ा सपना नहीं देखेंगे, तब तक अपनी जिंदगी में कुछ भी बड़ा नहीं कर पाएंगे। इतिहास गवाह है, जितने भी लोगों ने इतिहास लिखा है तो इतिहास लिखने से पहले उन्होंने उस इतिहास को रचने के बारे में सबसे पहले सपना देखा है, और जब उन्होंने सपना देखा है बाद में उस इतिहास को उन्होंने बनाया है, और बाद में जितने भी लोगों ने सपना नहीं देखा है उन्होंने उस इतिहास को लिखा है। इसीलिए आप इतिहास लिखने वाला बनना चाहते हैं या इतिहास रचने वाला बनना चाहते हैं, अगर रचने वाला बनना चाहते हैं तो सबसे पहले उस हिस्ट्री को क्रिएट करने से पहले उसके बारे में सपना देखना शुरू कीजिए, उसके बारे में सोचिए, उसको अपने दिल से प्यार कीजिए। हर टाइम आपके आसपास वो चीज रहनी चाहिए। और मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताना चाहता हूं कि सपना जिंदगी में कितना जरूरी होता है। और ये लगान पिक्चर आप लोगों ने देखी होगी, लगान मूवी आप लोगों ने सभी ने देखी होगी। और इस लगान मूवी में दो लोगों के बीच में क्रिकेट होता है। एक तो हमारे हिंदुस्तान के भोले भाले गांव वाले होते हैं और एक होते हैं फिरंगी गोरे अंग्रेजों के बीच में मैच होता है। अंग्रेज और गांव वालों के बीच में क्रिकेट मैच होता है और अंग्रेज जो होते हैं वो क्रिकेट के मास्टर होते हैं। क्रिकेट को उन्होंने खेला था, उसकी प्रैक्टिस थी उनको, और वो हर चीज क्रिकेट के बारे में जानते थे। लेकिन हमारे जो इंडिया के भोले भाले गांव वाले थे उन्होंने कभी क्रिकेट को नजदीक से नहीं देखा, उन्होंने तो बैट ही नहीं पकड़ा, ना उनको बॉल के बारे में पता, क्रिकेट के क्या नियम है उनको इसके बारे में नहीं पता। लेकिन डियर फ्रेंड्स, इस पिक्चर से, इस मूवी से आपको क्या सीखने को मिलेगा, आज मैं आपको बता देता हूं कि इससे आपको क्या सीखना चाहिए। डियर फ्रेंड्स, अंग्रेज जो क्रिकेट के मास्टर थे, जिन्होंने क्रिकेट को इतने नजदीक से देखा था, जो क्रिकेट के बारे में इतना बेहतर तरीके से जानते थे, सब कुछ बारीकियां वो जानते थे और कई सालों से वो प्रैक्टिस भी कर रहे थे, और एक तरफ थे हमारे भोले भाले गांव वाले, लेकिन लास्ट में जीतता कौन है? लास्ट में जीतते हैं हमारे देश के भोले भाले गांव के किसान। डियर फ्रेंड्स, ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे की वजह मैं आपको बताता हूं ऐसा क्यों होता है। इसके पीछे की सबसे बड़ी जो वजह है, वो सबसे बड़ी वजह है कि अंग्रेज जो क्रिकेट खेल रहे थे वो खेल रहे थे टाइम पास करने के लिए। अंग्रेज जो क्रिकेट खेल रहे थे वो एंजॉय करने के लिए। अंग्रेज जो क्रिकेट खेल रहे थे वो सामने वाले को नीचा दिखाने के लिए। अंग्रेज जो क्रिकेट खेल रहे थे किसी को शर्मिंदा करने के लिए, गांव वालों को शर्मिंदा करने के लिए, उनको पनिश करने के लिए। लेकिन जो गांव वाले क्रिकेट खेल रहे थे उनके पीछे था ड्रीम। उनका सपना था कि मेरे बुजुर्गों की खून पसीने से कमाई हुई ये जमीन है, मैं इन गोरों के हाथ में नहीं जाने दूंगा, मैं इन अंग्रेजों के हाथ में नहीं जाने दूंगा। और इसके लिए इस सपने के साथ, इस सपने को अपने दिल और दिमाग में रख के वो क्रिकेट खेल रहे थे। और आप जानते हो सब कुछ उन्होंने प्रैक्टिस किया, चुनौतियां आई, परेशानियां आई, डटे रहे, लगे रहे, लेकिन लास्ट में जाके क्या जीता? क्रिकेट को जीता उन्होंने, मैच को जीता और अंग्रेजों के हाथ से हमेशा के लिए अपनी जमीन को लगान से क्या दिलाई? मुक्ति दिलाई। डियर फ्रेंड्स, इसीलिए आप अपनी जिंदगी में आने वाले लगान, चुनौतियां, परेशानियां, इन सभी चीजों से अगर मुक्ति पाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि अपनी जिंदगी में आप कामयाब हो, अपनी जिंदगी में आप नई ऊंचाइयों पे जाना चाहते हैं, तो सबसे पहले जिस काम को आप बाई चांस कर रहे हो उस काम को बाई चॉइस की तरह करना शुरू कर दीजिए। उस काम से मोहब्बत करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि जितना उस काम से आप मोहब्बत करेंगे उतना ज्यादा आपको कामयाबी मिलेगी। इसीलिए, और ऐसा नहीं है कि जब जब आप उस काम से मोहब्बत करेंगे तो आपको सारी चीजें स्मूथली होंगी। डियर फ्रेंड्स, नहीं, आपकी जिंदगी में चुनौतियां भी आई, चुनौतियां गांव वालों की जिंदगी में भी आई, चुनौतियां बाज की जिंदगी में भी आती हैं, चुनौतियां इंसानों की जिंदगी में भी आती हैं, और चुनौतियां मेरी जिंदगी में भी, आपकी जिंदगी में भी और किसी तीसरे आदमी की जिंदगी में भी आएंगी। लेकिन हम उन चुनौतियों का सामना किस तरीके से करते हैं, हम उन चुनौतियों को, उन प्रॉब्लम्स को हम प्रॉब्लम के तौर पर देखते हैं या पॉसिबिलिटीज के तौर पर देखते हैं, हमें यह तय करना पड़ेगा। कोरोना काल के अंदर अगर हमारा बिजनेस खराब हुआ है, कोरोना काल के अंदर अगर हमारी आर्थिक स्थिति गड़बड़ हुई है, कोरोना काल के अंदर अगर हम उतना पैसा नहीं कमा पा रहे हैं जिस पैसे के बारे में मैंने आप सोचा था, डियर फ्रेंड्स, तो आइए आज आपको बदलने की जरूरत है और आज आपको सेकंड इनकम सोर्स या कुछ ऐसा तलाशना पड़ेगा, कुछ ऐसे अवसर आपको ढूंढने पड़ेंगे जहां पे आप क्या हो सकते हैं, कामयाब हो सकते हैं, जहां पे आप अपनी जिंदगी को नई ऊंचाइयों पर ले जा सकते हैं, जहां से आप जो हैं वो फाइनेंशियल फ्रीडम आप ले सकते हैं। इन सारी चीजों के बारे में आपको सोचना पड़ेगा। और कितने लोगों को लगता है कि आज जो मैंने चीजें आपको बताई हैं, चैलेंजेस हर किसी की जिंदगी में आते हैं, चुनौतियां हर किसी की जिंदगी में आती हैं, लेकिन चुनौतियों का सामना करना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ड्रीम का होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना ड्रीम के, बिना सपनों के दुनिया में कोई भी आदमी कामयाब नहीं हो सकता। इसीलिए जितने भी लोग मेरी बात से सहमत हैं वो मुझे चैट बॉक्स में यस लिख करके बता सकते हैं। जितने भी लोग मेरी बात से सहमत हैं मुझे चैट बॉक्स में यस लिख करके बता सकते हैं।
कि जो भी लोग ये मानते हैं कि हाँ चुनौतियां जो हैं वो हर किसी की व्यक्ति की जिंदगी का हिस्सा हैं, हर किसी व्यक्ति की जिंदगी में जो प्रॉब्लम्स हैं वो आती हैं, इसीलिए सबसे खास चीज, <coughs> अगर आप मुश्किलों से, चुनौतियों से अगर आप डर जाते हैं, चुनौतियों से अगर आप भागते हैं, तो मैं कहता हूं आप अपनी जिंदगी में कुछ भी बड़ा नहीं कर सकते हैं। और यहां पे कहना चाहूंगा कि मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में और लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। इसीलिए डियर फ्रेंड्स, चुनौतियों से लड़िए, चुनौतियों का सामना करिए। और दुनिया में हजारों एग्जाम्पल हैं, हम कुछ इंसानों से भी सीख सकते हैं, कुछ जानवरों से भी सीख सकते हैं, कुछ पक्षियों के भी सीख सकते हैं, क्योंकि चुनौतियां तो हर किसी की जिंदगी में आती हैं, लेकिन किस तरीके से हम उनको फेस करते हैं ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज का ये टॉपिक आप लोगों को कैसा लगा, आज आपको यहाँ से क्या कुछ सीखने को मिला, अगर आपको लगता है आज की ट्रेनिंग आपको कैसी लगी और मेरे आपने मुझे इतने प्यार के साथ, इतने धैर्य के साथ, इतनी शांति के साथ सुना, मुझे इतना प्यार दिया, आज की ट्रेनिंग आपको कैसी लगी, एक एक व्यक्ति का मैं फीडबैक चाहता हूं, तो आप मुझे चैट बॉक्स के अंदर, फेसबुक लाइव के ऊपर जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा कमेंट करके मुझे बताइए, ताकि मुझे लगे कि हाँ आपने आज की इस ट्रेनिंग को बड़े ही ध्यान के साथ, बड़े ही धैर्य के साथ और बड़े ही ध्यानपूर्वक अपने दिलो दिमाग में आज की इस ट्रेनिंग को उतार लिया है। जितने भी लोग मुझे रिप्लाई कर रहे हैं, आप सभी लोगों का मुझे रिप्लाई मिल रहा है, जूम के ऊपर मुझे मिल रहा है, फेसबुक लाइव के ऊपर भी जितने लोग मुझे सुन रहे हैं, मुझे सभी का रिप्लाई चाहिए ताकि मैं जान सकूं कि आप लोगों ने बड़े ही ध्यान के साथ मेंटली और फिजिकली एक जगह रह के इस ट्रेनिंग को सुना। तो सबसे पहले आप सभी का इतना प्यार देने के लिए, इतना सम्मान देने के लिए और इतने धैर्य के साथ आज की इस ट्रेनिंग को अटेंड करने के लिए मैं कीवा इंडस्ट्रीज का national product and business development trainer Pradeep Singh Rathore आप सभी का धन्यवाद देता हूं, शुक्रिया अदा करता हूं। लेकिन डियर फ्रेंड्स, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, ये तो सिर्फ एक ट्रेलर है डियर फ्रेंड्स, पिक्चर तो अभी बाकी है। और सबसे पहले आज इस सेकंड पार्ट को लेने के लिए, सबसे पहले कितने लोग ऐसे हैं जो सेकंड पार्ट, जो हमारी सेकंड जबरदस्त एक और ट्रेनिंग होने वाली है, सेकंड पार्ट जो हमारा होने वाला है उसको सुनने के लिए तैयार है? कितने लोग जो हैं वो सुनने के लिए तैयार हैं, वो प्लीज मुझे चैट बॉक्स में लिख करके बताइए कितने लोग सुनने के लिए तैयार है, क्योंकि अब जो है वो सेकंड पार्ट, असली पिक्चर तो अभी बाकी है। कितने लोग जो है वो सुनने के लिए तैयार है? जितने भी लोग सुनने के लिए तैयार हैं वो चैट बॉक्स में मुझे लिख करके बताइए, यस लिख करके बताइए, जितने भी लोग सुनने के लिए तैयार है। क्या बात है, मतलब सभी लोग तैयार है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और आ, सबसे पहली चीज, अभी भी अगर आपने आज की ट्रेनिंग को फेसबुक के ऊपर जो लाइव है उसको अगर शेयर नहीं किया, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक उसको शेयर कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा दिए, ताकि आज के बाद भी बहुत सारे लोग उस ट्रेनिंग का फायदा उठा सकें। चलिए, तो सबसे पहले आज के हमारे सेकंड जो जबरदस्त आप सभी के प्यारे, आप सभी के चहेते, he is none other than Keva Industries के national product and business development trainer mister Satya Prakash Sharma ji को मैं यहाँ पे इनवाइट करना चाहूंगा और एक बार जोरदार तालियों से चैट बॉक्स के अंदर एक बार सत्य प्रकाश शर्मा जी का जबरदस्त welcome कर दीजिए। चैट बॉक्स के अंदर अपना अपना मैसेज छोड़ दीजिए ताकि वो आपके उत्साह के साथ दुगना उनका उत्साह हो जाए और आपको बहुत जबरदस्त नॉलेज वो आपके साथ शेयर कर सकें। और आपने मुझे इतने प्यार के साथ, इतने धैर्य के साथ, इतनी शांति के साथ सुना। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत, जय कीवा। नमस्कार। Satya sir, over to you. Thank you so much.
Thank you, thank you Pradeep ji. मैं प्रदीप जी के लिए और आप सबों की तरफ से एक जबरदस्त तालियों की उम्मीद करता हूं, जिन्होंने इतनी ही बेहतरीन सी एग्जांपल लाइफ चेंजिंग स्टोरी के साथ उन्होंने अपने सेशन को दिया। एक जबरदस्त तालियां प्रदीप जी के लिए बनती है दोस्तों। और दोस्तों मैं देख सकता हूं कि करीब करीब छह से भी ज्यादा संख्या में आज हमारे होता है व्यक्तिगत निखार के लिए, लेकिन कहते हैं ना कि एजुकेशन के साथ इंटरटेनमेंट भी जरूरी होता है। तो क्या आप उस इंटरटेनमेंट के लिए तैयार हैं? ये और नो में मुझे जवाब दीजिए, ये और नो में मुझे जवाब दीजिए दोस्तों। और इस इंटरटेनमेंट के लिए मैं आज आपके साथ कुछ चीजें खेलने वाला हूं, एक गेम खेलने वाला हूं। आपको पता है सोनी चैनल पे कौन बनेगा करोड़पति जो है वो सारे लोगों के लिए लोकप्रिय बन चुकी है और एक जबरदस्त धारावाहिक सीरियल के रूप में आप जो है उसका फायदा उठाते हैं। दोस्तों वो सोनी पे दिखाई जाने वाली चीजें आपको करोड़पति बना सकती है, लेकिन अगर आपने इस गेम को ध्यान से देखा तो ये गेम आपको करोड़पति से भी ज्यादा ऊपर के दर्जे पे आपकी पोजीशन जो है वो फिक्सअप कर सकती है। तो दोस्तों आप बताइए, जितने भी लोग इस सेशन को सुन रहे हैं, आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो पूंजीपति बनना चाहते हैं? और आज इस गेम का नाम होगा कौन बनेगा पूंजीपति। कितने लोग हैं जो वास्तव में पूंजीपति बनना चाहते हैं, बेशुमार दौलत के स्वामी बनना चाहते हैं, इतनी दौलत, इतनी आर्थिक समृद्धि कि जीवन में पैसा गिनने की नौबत ना आ जाए। अगर आपसे कोई दो पैसे मांगता है, हजार, दो लाख रुपए, दस लाख रुपए मांगता हो, तो शायद आपके अंदर कोई चिंता नाम की कोई चीज ना हो। आराम से कहा कि अपना अकाउंट नंबर दीजिए और ये रहा आईएमपीएस हो गया, खटाक से पैसे ट्रांसफर हो गए। दोस्तों वैसी जिंदगी के लिए मैं आज आपसे इस गेम को खेलना चाहूंगा। ये गेम को खेलना चाहेंगे? अगर इस गेम को खेलने के लिए आप तैयार हैं तो दोस्तों हम इस गेम की अगली कड़ी पे चलते हैं। प्रदीप जी हम आगे बढ़ेंगे और देखते हैं ये गेम क्या है। इसमें कुछ प्रश्न के जवाब आपको देने पड़ेंगे और ये प्रश्न के जवाब देंगे और अगर आप इसके सही जवाब देंगे तो मैं आपको कुछ सरप्राइज चीजों को जवाब के पारितोषिक के रूप में आप तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा है कि जिंदगी में सफलता पाने के लिए, सफल होने के लिए और जिंदगी में एक अलग सी बेहतरीन सी पहचान पाने के लिए हमें बुद्धिमान होना जरूरी है या सर्वगुण संपन्न होना जरूरी है?
लिखिए इस चीज को कि बुद्धिमान होना जरूरी है या सर्वगुण संपन्न होना जरूरी है। आपके जो रिप्लाई है, इस रिप्लाई को आप चैट बॉक्स में डालिए दोस्तों। कहते हैं ना कि हो सकता है सरस्वती जी का आज आपकी जुबां पे, आपके दिल दिमाग पे उनका वास हो और आपकी जो रिप्लाई है वो उनके ऊपर जो है ईश्वर विधाता जो है तथास्तु कहते हैं। तो दोस्तों सर्वगुण संपन्न होना जरूरी है कि बुद्धिमान होना जरूरी है? मैं देख सकता हूं कि सेकंड ऑप्शन पे बहुत सारे लोगों ने रिप्लाई किया। दोस्तों निश्चित तौर पे ये सर्वगुण संपन्न होना बहुत ही जरूरी है और अगर आप सारे ही लोगों ने, जितने भी लोगों ने ये जवाब दिया है, दो सेकंड ऑप्शंस को रिप्लाई के रूप में लिखा है, तो दोस्तों आप अपनी जगह पे सही हैं। चलिए देखते हैं कि कैसे सही है दोस्तों, कैसे सही है। इस चीज को जानने के लिए मैं आपके साथ इसी कड़ी में आगे बढ़ता हूं और एक दूसरा प्रश्न आपसे पूछने की कोशिश करता हूं। देखता हूं कितने ऐसे लोग हैं जो फेसबुक पे, यूट्यूब पे और अलग-अलग जो सोशल मीडिया पे सही जवाब दे पाते हैं। दोस्तों इस चीज को ध्यान से देखिएगा, हर जगह हर संस्कृति में भारत के चहुं दिशाओं में इस व्यंजन का इस्तेमाल लोग अपनी दिनचर्या में किया करते हैं। ये इस सुंदर सी रेसिपी का नाम क्या है, रिप्लाई के रूप में आप जवाब दीजिए। आप इसे किस नाम से पुकारते हैं? दोस्तों भारत का नॉर्थ साइड हो या साउथ पोल हो या ईस्ट जोन हो या वेस्ट जोन हो, भारत के हर क्षेत्र के लोग इसे किस नाम से जानते हैं? आइए मैं उसे रिवील करता हूं। मैं ये जताने का कोशिश करता हूं कि हम क्या आपसे उम्मीद करते हैं। और अगर आपका रिप्लाई निश्चित तौर पे सलाद है दोस्तों, सलाद जिसे इंग्लिश में सलाद कह के खींच करके कहा जाता है और हिंदी में उसे सलाद कहते हैं। दोस्तों ये उतना ही फायदेमंद है, उतना ही बेहतरीन है जितना कि आज से कई दशक पहले हुआ करता था और आज भी है, और आने वाले समय में भी हमारी भोजन के साथ सलाद की कुछ ऐसी स्थिति रहती है जैसे कि सोने के साथ जो डायमंड की संबंध होता है। जिस तरह से आप गोल्ड की बनी हुई ऑर्नामेंट्स यूज करते हैं तो आप उम्मीद करते हैं कि उसके अंदर कुछ ना कुछ डायमंड्स भी हो। ठीक उसी तरह से जब आप भोजन की कल्पना करते हैं तो भोजन के साथ साथ सलाद की भी कल्पना करना ये कोई नई बात नहीं है। दोस्तों ये सलाद क्या है और इस सलाद की पूरी कहानी क्या है, आज आप सोच रहे होंगे कि सर आज जो है सलाद के ऊपर बातें करने वाले हैं। दोस्तों मैं सलाद के ऊपर बातें नहीं बल्कि एक आम जिंदगी के बारे में बात करना चाहता हूं। इसीलिए मैंने सेशन की शुरुआत में ही कह दिया कि आज की जो सेशन होने वाली है ये उन लोगों के लिए भी है जो हमारी नेटवर्किंग की दुनिया से जिनका दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है। जी हाँ दोस्तों, कैसे इन चीजों को समझिए। ये जो सलाद होती है निश्चित तौर पे स्वास्थ्य का लाभ दिलाती है और यह स्वास्थ्य का लाभ हर उस व्यक्ति को मिलता है जो अपने भोजन में इस सलाद का इस्तेमाल करता है। लोग अलग-अलग तरह के असॉर्टमेंट ऑफ सलाड्स का इस्तेमाल करते हैं, कुछ तो सिर्फ टोमेटो, कुछ ऑनियंस लेते हैं और कुछ जो है सारे ही सलाद को टुकड़े टुकड़ों में काट करके अपने भोजन के साथ खाना पसंद करते हैं। लेकिन आपने और आपसे अगर मैं एक प्रश्न पूछूं कि कितने दिन पहले आपने चार करके सलाद के रूप में उस सलाद का लुत्फ उठाया था, इसे लिख करके बताइए। कितने दिन पहले आपने सलाद वास्तव में खाई थी ईमानदारी के साथ? दोस्तों, मैं चाहता हूं कि इस चीज को आप लिखें ताकि पूरी दुनिया इस बात को महसूस कर सके कि वास्तव में हमारा संबंध और हमारे भोजन की जो व्यवस्था है उसमें सलाद की कितनी बड़ी भूमिका है। लिखिए इस चीज को, लास्ट आपने कितने दिन पहले सलाद खाया था? हमारी टीम जो है, training and business development team जो है, इसे ऑब्जर्व कर रही है और उसके मुताबिक ही सेशन को डिलीवर करने का प्रयास करती है। सो दोस्तों, मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप अपने दिनचर्या में इस सलाद को ले आइए। लेकिन कितना मुश्किल हो गया है इस सलाद को अपनी भोजन की थाली का हिस्सा बनाना और डाइनिंग टेबल तक पहुंचाना, और ये क्यों है ऐसा, उसके बारे में आइए जानने का प्रयास करते हैं। आगे की तरफ हम बढ़ते हैं दोस्तों, और हम ये देखेंगे कि वास्तव में ये सलाद जो है हमारी जिंदगी से दूर क्यों जा रही है। सलाद इतनी अच्छी थी, इतनी स्वादिष्ट होती थी और स्वास्थ्य का कई किस्म से जो है फायदे हमें मिला करते थे, लेकिन आज की तारीख में ये सलाद वास्तव में हमारी भोजन की थाली से और हमारी डाइनिंग टेबल से दूर क्यों चली गई है? कुछ लोगों ने लिखा यस्टरडे, कुछ लोगों ने अलग-अलग रिप्लाई हो सकती है। मैं किसी को यहाँ पे दोषारोपण नहीं कर रहा हूं, लेकिन हकीकत में हमें इस बात का एहसास करने की जरूरत है कि आखिर कौन सी ऐसी वजह है जिसने सलाद को हमसे दूर कर दिया। तो दोस्तों, अगर आपका जवाब, आप लिखिए इस चीज को, कौन सा ऐसा कारण है जिसने आपके भोजन में होन, होने वाली जो सलाद थी, जो भोजन का हिस्सा जिसे होना था, वो सलाद गायब हो चुकी है, वो आखिर कौन सा ऐसा कारण है? आपके रिप्लाई आनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि इस रिप्लाई में कोई संदेह है तो चलिए मैं आपकी उस सस्पेंस को हटाने का प्रयास करता हूं और देखता हूं कि रिप्लाई क्या हो सकती है। दोस्तों, ये रिप्लाई निश्चित तौर पे अगर आपकी रिप्लाई प्राइस है, कीमत है, महंगाई है, तो आप बिल्कुल सही है। दोस्तों, आप बिल्कुल सही है कि प्राइस फैक्टर एक ऐसी फैक्टर है जिसने हमारी जो है जेब, जेब को बहुत ही कमजोर कर दिया है, जो हमारे वैलेट के ऊपर काफी हावी हो चुकी है। और निश्चित तौर पे ये महंगाई ही है जो आज जो है सब्जी के जो मार्केट है सूने पड़े हैं। जिस तरह से ज्वेलरी की दुकानें जो हैं, ग्राहकों की जो भीड़ है वो नहीं आने की वजह से सूने पड़े हुए हैं महंगाई की वजह से, ठीक वैसे ही हालत आज हमारे सब्जी के मार्केट की भी हो चुकी है। लोग नहीं है, खरीदार नहीं है, सब्जी है लेकिन खरीदने वाले लोग हैं, और खरीदे भी तो कैसे कर दे जब आपकी इस महंगाई ने हालात और व्यवस्था को इस तरह से प्रभावित किया। दोस्तों, आपने कभी सोचने का कोशिश किया? कभी नहीं। हम जिंदगी में इतने व्यस्त हैं, भाग दौड़ में इतने लुत्फ मतलब शामिल हो चुके हैं कि हमें स्थिर हो करके थोड़ा सा सेल्फ एनालिसिस के लिए टाइम नहीं मिलता। आज की हालात ऐसी हो गई है, एक पुरानी कहावत है कि जब दांत होते हैं तो चने नहीं होते और जब चने होते हैं तो दांत नहीं होती। दोस्तों, हम उस पुरानी कहावत को उस पुरानी कहावत को हटाना चाहते हैं, उससे झूठ साबित करना चाहते हैं। मैं ये चाहता हूं कि हमारी दांत भी हो और चने भी हो, यानी कि हम जिंदगी का फायदा और जिंदगी का लुत्फ उठा सके। क्या आप हमारे साथ तैयार हैं जिंदगी के इस हर मोमेंट को जीने के लिए, जिंदगी के हर क्षण को एंजॉय करने के लिए? क्या आप तैयार हैं हमारे साथ? दोस्तों हम आपके जवाब की प्रतीक्षा करते हैं और ये रिप्लाई मुझे YouTube पे, Facebook पे, हर जगह पे आनी चाहिए। कहते हैं ना दोस्तों कि जिंदगी जिंदा दिली का नाम है, मुर्दे क्या खाक जिया करते हैं। और अगर हमारे अंदर सांस है, धड़कती हुई जो धड़कन है और दिल में उमंग है, तो आपके रिप्लाई आनी चाहिए। और ये सेशन जो है आप उन तक भी पहुंचाने का कोशिश करें जो इस इंडस्ट्री का हिस्सा नहीं है, because this is life transformation session. दोस्तों I I am not misguiding you, this is life transformation. Because सलाद जो है इसका संबंध नेटवर्किंग की दुनिया से नहीं है, सलाद का संबंध हर उस इंसान से है जो भोजन किया करते हैं। चलिए इस सेशन को और भी हम आगे की तरफ ले चलते हैं। दोस्तों मैं आपको आज बताने वाला हूं कि कैसे आप इस बढ़ती हुई कीमत के प्रभाव से अपने आप को बचा सकते हैं। मैं उसके ऊपर बात करूंगा। फिलहाल मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि पिछले तीन से चार महीने की अगर सब्जियों की कीमत के बारे में अगर आपको एहसास होगा, अगर आप पर्सनली जो है सब्जी के मार्केट जाते होंगे तो आपको एहसास होगा कि सब्जी की कीमत चार सौ रुपए प्रति किलो से लेकर के चार सौ रुपए प्रति किलो तक आ चुकी थी। जी हाँ दोस्तों, चालीस रुपए प्रति किलो से चार सौ रुपए प्रति किलो तक आ चुकी थी और उसमें वेरिएशंस आते ही जाते रहते हैं। अब सोचिए कि चार सौ रुपए प्रति किलो की अगर मैं बात करूं, जी हाँ दोस्तों, हमारे पास बिल्कुल जो है हकीकत वाली बात है, मैं स्वयं जो है मार्केट जाता हूं और अगर धनिया पत्ता खरीदने की बात कर रहा था आज से दो महीना पहले, तो ये पहली बात तो जो है कि दो चार जो दुकानदार होते हैं उन्होंने धनिया पत्ता रखना ही बंद कर दिया था क्योंकि इतनी महंगी हो गई थी। तो चार सौ रुपए प्रति किलो की धनिया पत्ता खरीदे कौन? ये आज से दो ढाई महीने पहले की बात बता रहा हूं। सो महंगाई ने हमारी व्यवस्था को और अर्थव्यवस्था को इस कदर कुचला है कि इंसान चाह करके भी अपने मन मुताबिक भोजन की व्यवस्था नहीं कर पा रहा है। दोस्तों आज मैं आपको बताने जाऊंगा कि कैसे एक सामान्य व्यक्ति भी अपने उस भोजन की थाली तक सलाद को पहुंचा सके। क्या आपको वो सलाद अपने घर का चाहिए? क्या वो सलाद को आप बिना महंगाई की फिक्र किए बगैर आप अपनी भोजन तक, भोजन की थाली तक पहुंचाना चाहते हैं? दोस्तों यस और नो में जवाब दीजिए, क्योंकि ये सेशन आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैं आपको गाइड करने वाला हूं कि कैसे आप अपने भोजन को स्वादिष्ट और बेहतरीन बना सकते हैं सलाद के माध्यम से। चलिए दोस्तों, इस चीज को और भी बेहतरीन तरीके से देखने का कोशिश करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि समाधान क्या है।
समाधान, भोजन की थाली तक सलाद पहुंचाना, है ना। और अगर आप महंगाई की वजह से परेशान हैं तो कई ऑप्शंस हो सकते हैं समाधान के रूप में। पहला समाधान यह है कि सलाद खाना ही बंद कर देते हैं। सीधी सी बात है भाई, सलाद खाना ही बंद कर देते हैं, समाधान हो गया। <laughs> बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता होगा कि नहीं, ये तो नहीं हो सकता, सलाद खाना नहीं बंद कर सकते। आपके जैसा भारत के 133 करोड़ लोग सोचा करते हैं निश्चित तौर पे, लेकिन फिर भी सलाद उनके भोजन की थाली में नहीं पहुंचती। दूसरे ऑप्शंस होते हैं, अधिक कमाई शुरू कीजिए। मतलब यह है कि आप इतना ज्यादा अर्निंग कीजिए कि आपको महंगी चीजें जो हैं वो सस्ती लगने लगे। ये दूसरे ऑप्शंस हैं। और तीसरे ऑप्शंस हैं, अपने अतिरिक्त खर्च को नियंत्रित करें। मतलब जो एक्सेस, जो आपके एक्सपेंसेस होते हैं उसे कंट्रोल करने का प्रयास कीजिए। जी हाँ, बहुत सारे लोगों के रिप्लाई भी आ रहे हैं कि दो नंबर के ऑप्शन है। भाई आपके जवाब अलग हो सकते हैं। बिल्कुल मैं चाहता हूं कि सारे लोग आज अभी इस सेशन को करीब करीब जो है 572 की संख्या में लोग सुन रहे हैं, सबके जवाब आने चाहिए। हम सारे ही लोग जो है आपकी इस रिप्लाई को देख करके अपनी बातों को कहते हैं। और चौथी ऑप्शंस जो होती हैं, खेती करो। दोस्तों आपके जवाब अलग हो सकते हैं, लेकिन हमारा उद्देश्य एक है और उद्देश्य ये है कि हम आपके चेहरे की खुशियां चाहते हैं, हम आपके जीवन को सुख, अमन, समृद्धि के साथ खुशियों का एक रहस्य बताने जा रहे हैं। क्या आप हमारे साथ हैं? ये सब नो में बताइए आप। क्या आप पूरे सिस्टम के साथ हैं और चाहते हैं कि हम जिंदगी में कुछ अलग करें, कुछ बेहतरीन करें ताकि जिंदगी का मजा आ जाए? क्या आप हमारे साथ हैं? बताइए इस चीज को। चैट बॉक्स ओपन है, यूट्यूब पे लिखिए। अगर आप लिखेंगे कि हाँ हम इस सिस्टम में रह करके हम जिंदगी की बेहतरीन खुशियों का आनंद लेना चाहते हैं, तो दोस्तों today is the day and now is the time. इसीलिए हमने सेशन की शुरुआत में ही कह दिया था कि आज आपका समय है, आज उन लोगों का भी समय है जो नेटवर्किंग की इंडस्ट्री में जिनका कोई भी रोल नहीं है, जो कभी जाने ही नहीं और कभी जरूरत ही नहीं पड़ी कि नेटवर्किंग आखिर होती क्या है। दोस्तों मैंने यहाँ पे चार ऑप्शंस की बात किया और चौथे ऑप्शंस में मैंने बताया खेती करो। खेती करो। जैसे ही मैंने ये चौथा ऑप्शन लिखा होगा आपको ऐसा लगा होगा कि ये खेती करो वाली जो बात है ये तो सिर्फ किसानों के लिए है। आज मैं आपको आपके ही घरों पे खेती करने का कुछ ऐसा फॉर्मूला आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि आप घर बैठे खेती भी करेंगे, आपकी कैलोरीज भी बर्न होगी, आप स्वस्थ भी रहेंगे, आपको फन भी होगा, आप इंटरटेन करेंगे स्वयं को, और साथ ही साथ आप अपने भोजन की थाली में अपने ही घरों से वो जो कहते हैं ना कि घर पे उगाई हुई सलाद को आप इंजॉय करेंगे। जानना चाहेंगे इसे?
जानना चाहेंगे तो यस लिखिए, क्योंकि अब मैं उन्हीं चीजों के ऊपर आ रहा हूं। दोस्तों आज मैं कोई प्रोडक्ट ट्रेनिंग की बात नहीं करूंगा। जी हाँ दोस्तों, आज हमारा वास्ता है सिर्फ उन चीजों से कि कैसे हम खोई हुई चीजों को आपकी जिंदगी तक हम पहुंचा दें। तो अगर आपका जवाब यस है, मैं कम से कम जो है 600 की संख्या में ये जो लोग जुड़े हुए हैं सबके जवाब मुझे चाहिए। और आप जो है अपने फ्रेंड्स को टैग अप कीजिए, मल्टीपल फ्रेंड्स को शेयर कीजिए अपने लिंक्स को, ताकि इस लाइव सेमिनार को, इस लाइव ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम का वो हिस्सा बन सके। दोस्तों क्या आपके सही सभी के जवाब यस है? एक बार थम्स अप के माध्यम से, और जिन लोगों ने अब तक रिप्लाई नहीं किया रिप्लाई करके बता दीजिए। और दोस्तों हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, बताने का प्रयास करते हैं कि कैसे आप अपने ही घर पे खेती कर सकते हैं। चलिए इसमें हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। So enjoy home based agriculture for fun and health. Enjoy कीजिए इस घरेलू स्तर पे कृषि की परंपरा को एक कल्चर के रूप में लाने की, और इसके लिए आपको बहुत बड़े बड़े जो है जमीन की जरूरत नहीं है, बड़े बड़े खेतों की जरूरत नहीं है, ट्रैक्टर्स की जरूरत नहीं है, आपको बैलों की जरूरत नहीं है, मेन पावर्स की जरूरत नहीं है। दोस्तों कितना मजा आएगा दोस्तों ऐसी खेती में। और आपको अगर ऐसा लगता है कि खेती करना एक शर्मनाक बात है, तो मैं आपके लिए एक बात बता दूं, पूरी हिंदुस्तान की सरजमी जो है खेती के लिए प्रसिद्ध है। सत्तर प्रतिशत से भी ज्यादा लोग हमारी कृषि के ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है आश्रित है। सत्तर प्रतिशत से भी बड़ी जो संख्या है, सोचिए बहुत बड़ी बात होती है। ये हमारे जीडीपी को प्रभावित करती है, देश की रफ्तार को प्रभावित करती है। और हर व्यक्ति अगर हमारी इस जीडीपी में एग्रीकल्चर की थोड़ी बहुत पार्ट अगर जी अपने दैनिक स्तर पे, अपने निजी स्तर पे अगर इसे परंपरा में ला ले, तो इससे बड़ी बात कुछ हो ही नहीं सकती है। क्या है वो होम बेस्ड एग्रीकल्चर, उसके बारे में बातें करेंगे। क्या है, क्या आप सभी तैयार हैं? क्या आप सभी तैयार हैं? मुझ तक आवाज नहीं आ रही, मैं सिर्फ देख सकता हूं। और अगर आप तैयार हैं तो आपकी इस स्क्रीन के सामने मैंने कुछ चीजों को यहाँ पे दर्शाने का कोशिश किया है। इसमें बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं जो आपकी सलाद का हिस्सा होती है। इसमें है कैरेट, इसमें है रेडिश मूली, इसमें है प्याज, इसमें है आपकी चिली, वही मिर्च जो आपकी जुबान तक जाती है तो एक करेंसी पैदा हो जाती है। इसमें है लहसुन, इसमें है अदरक, इसमें है टमाटर, इसमें है आपकी हर वो चीजें जो आपकी सलाद का हिस्सा हो सकते हैं। दोस्तों अब इन चीजों को पाने के लिए आपको उन महंगी मार्केट में जाने की जरूरत नहीं। आज मैं बताऊंगा कि आपके अपने ही घरों में, आपके अपने ही घरों के आंगन में, छत की टेरेस पे, जो टेरेस रूफटॉप होते हैं, छत जिसे हम कहते हैं, उसके ऊपर गमले लगा करके, क्यारियां बना करके, हम इन चीजों को आप जो है अपने ही घर पे उगा सकते हैं। दोस्तों मैं आज आपको बताऊं, ये कृषि की जो एक जो फितरत होती है ये हर इंसानों में होती है। आप गुलाब के पौधे लगाते हैं, आप गेंदा फूल लगाते हैं, आप चमेली और बेला अपने अपने घरों पे लगाते हैं, कोई मनी प्लांट लगाता है, ये शौक तो होती है ना आप लोगों में। भाई बहुत सारे लोग अपने अपने घरों में इन छोटी छोटी चीजों को लगाते हैं, लेकिन अगर आपके घरों पे छोटी सी स्पेस हो जहां पे आप इसको विधिवत रूप से गमलों के माध्यम से छोटी सी क्यारी बना करके अपने घर की छतों पे, भाई ऐसे व्यवस्था होती है कि पानी की लीकेज भी ना हो और वो क्यारियां जो है छत के ऊपर भी बनाई जा सकती हैं। हमारे कुछ ऐसे लोग हैं जो कि बेहतरीन तरीके से कृषि कर रहे हैं और वो भी छतों पे। तो हम इन तमाम चीजों को आपके घर तक पहुंचाएंगे और ये एक ऐसी उत्पाद होगी, ऐसी खेती होगी जो 100% ऑर्गेनिक होगी, जिसमें फर्टिलाइजर नाम की चीज का कोई जो है प्रेजेंस नहीं होगा, कोई भी ऐसे हार्मफुल केमिकल का जो है यहाँ पे प्रेजेंस नहीं होगा और आपकी अपने ही घरों से निकलने वाली ये जो सुंदर सी उत्पाद है दोस्तों, जब आप अपने ही घरों के ये स्वादिष्ट, ये जो है बिल्कुल ताजे ताजे मूली, ताजे ताजे गाजर और ताजे ताजे जो है टमाटर से बनी हुई स्वादिष्ट और बेहतरीन और लजीज सी सलाद का इस्तेमाल स्वयं करेंगे तो आपको कितना फायदा होगा, या उनसे पूछिए जिन्होंने किया है। तो क्या आप इन चीजों को अपने घर पे अपने छोटे से स्पेस में क्यारी बना करके गमलों में उगाने के लिए तैयार हैं? और दोस्तों अगर किन्हीं को लगता है कि भाई इसमें कुछ टेक्निकल डिफिकल्टीज आ सकती है, तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी फॉर्मूला बताने वाला हूं जो करीब करीब सारे ही फसल के ऊपर अगर आप उसका इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, तो आपको मनवांछित रिजल्ट मिलते हैं, उत्पाद मिलते हैं और आप बेहतरीन स्थिति में आ जाते हैं। क्या आप सभी तैयार हैं उस फॉर्मूला को जानने के लिए? लिखिए, मुझे 600 के 600 जवाब चाहिए दोस्तों, तब जाकर के हमें भी उत्सुकता होती कि मैं आपको ज्यादा से ज्यादा चीजों को बताऊं। सारे ही लोगों को ये रिप्लाई में डालनी है कि हाँ जी हम ये चाहते हैं। दोस्तों thank you, आपके ये जो जवाब आ रहे हैं वास्तव में हम सबों के लिए बहुत ही प्रेरणा की स्रोत हैं और इन्हीं से हम इंस्पायर्ड होते हैं। चलिए इन चीजों को कैसे कर सकते हैं इनके बारे में जानने का प्रयास करें, आगे की तरफ बढ़ेंगे दोस्तों। इन चीजों को थोड़ा सा मैं स्पीड अप करता हूं ताकि हम इन सारी ही चीजों को जो है कनेक्ट कर सके। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये सुंदर सी जो प्रोडक्ट्स हैं, ये जो उत्पाद हैं दोस्तों, it is none other than Kiva की एग्रो 80 प्लस, जो कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमारी स्किन का भी हिस्सा है और लंबे समय से कीवा की प्रोडक्ट की बास्केट में हमारे किसान भाइयों को और हर उस प्रैक्टिशनर को बेहतरीन स्थिति का लाभ दिला रही है कीवा की एग्रो 80। मल्टीटास्किंग है और इसमें हर फसल के ऊपर इक्वली जो है इसकी बेनिफिट्स जो है शामिल है। कैसे कार्य करती हैं, कितनी मात्रा में डालें, कैसे ये फायदेमंद साबित होगी, उसके बारे में हम बताएंगे। लेकिन सबसे पहले एक परिचय दोस्तों, इस कीवा की एग्रो 80 प्लस में हम तीन चीजों की कंपोनेंट के रूप में बात करते हैं। पहली चीज है एक्टिवेटर, दूसरा वेटर और तीसरी जो है स्प्रेडर।
एक्टिवेटर का क्या तात्पर्य है मैं बताऊंगा आपको, वेटर का क्या तात्पर्य है, स्प्रेडर का क्या तात्पर्य है। फिलहाल समझ लीजिए, आगे की स्लाइड में मैं इन चीजों को आपको बता रहा हूं, आगे की तरफ बढ़ेंगे तो एक्टिवेटर का मतलब होता है कि हम जिन चीजों का इस्तेमाल अपनी पौधों पे किया करते हैं, चाहे वो इंसेक्टिसाइड हो, फंगिसाइड हो और वीडीसाइड हो या हर्बिसाइड हो, उसके इफेक्टिवनेस को ये एक्टिवेट कर देती है। दूसरी चीजें होती हैं वेटर। वेटर का मतलब होता है कि ये नमी की स्थिति को बरकरार रखती है। और तीसरी चीजें होती हैं वो स्प्रेडर। स्प्रेडर का मतलब है आप जिन चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं पौधों के लिए, हो सकती है वो इंसेक्टिसाइड हो, हो सकती है वो हर्बिसाइड हो, हो सकती है वो फंगिसाइड हो, हो सकती है वो वीडीसाइड हो, आप जिन चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं पौधों की के ऊपर उसकी स्प्रेड को बढ़ा देती है। मतलब एक यूनिफॉर्म जो कोटिंग है, जो समान रूप से परत जो है पूरे पौधों के हर हिस्सों पे पड़ती हैं। इससे क्या होता है, इससे पौधों के हर हिस्से को उचित खुराक मिलती है, उचित पौष्टिकता मिलती है और उचित बचाव होता है। और बचाव क्यों जरूरी है हम सबों को पता है। जिस तरह से इंसानों की जिंदगी में बहुत सारे संक्रमण का जो है खतरा बना रहता है, ठीक वैसे ही हर पौधों को कई किस्म के इन्फेक्शन का खतरा बना रहता है पैथोजेंस की वजह से। और उन चीजों को कंट्रोल करने के लिए हम बीच-बीच में कई चीजों का इस्तेमाल करते हैं, insecticide, weedicide, fungicide and weed. इन तमाम चीजों की इफेक्टिवनेस को बढ़ाने के लिए ये एग्रो 80 है। कैसे और ये बेहतरीन इन चीजों को हम समझे उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं अगले स्लाइड्स में आपकी नजर में चाहूंगा। दोस्तों सबसे पहले इन चीजों को समझने के लिए मैं आपको बता दूं, जो कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने रिपीट किया कि स्प्रेडर की प्रेजेंस होती है आपकी इस कंटेंट को यूनिफॉर्म तरीके से पौधों की हर एक सतह पे ये उपलब्ध हो जाती है। दूसरी एक्टिवेटर जो होती है, जो आपकी जो कंटेंट है, जो आपने इस्तेमाल किया है, जो मटेरियल इस्तेमाल की है, इसकी इफेक्टिवनेस को, इसकी पेनिट्रेशन को बेहतरीन करती है। और ये पेनिट्रेशन बेहतरीन होती है तो हमारी जो एपिडर्मल लेयर है, हमारी जो स्टोमेटाज हैं, वो बेहतरीन तरीके से खुराक को, पौष्टिकता को और जो जो हमारे जो सब्सटेंस का हमने इस्तेमाल किया है उसे स्वीकार कर लेते हैं। कुछ इन्हीं चीजों की वजह से हमारी एग्रो 80 प्लस जो है बहुत ही बेहतरीन हो गई है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये एग्रो 80 हमारी जो एग्रीकल्चर की इक्विपमेंट्स होती हैं, जो डिस्पेंसर होता है, जो गन होती हैं, उसकी नोजल्स को जाम नहीं करती और ये इसमें किसी भी किस्म की कोरोसिव मटेरियल नहीं है। ये 100% नॉन कोरोसिव है और साथ ही साथ जो अपने आप में जो उत्पाद है, this is 100% biodegradable. सो हुई ना मस्त वाली बातें, हुई ना आपकी बातें, हुई ना घरेलू स्तर पे कृषि करने की उस फॉर्मुलेशन की बातें। चलिए ये और बातें कैसे बेहतर होती है, कैसे हम एग्रो 80 के बारे में हम इसकी इंपॉर्टेंस को और भी बेहतरीन तरीके से महसूस करें उसके बारे में जानेंगे। अगली स्लाइड पे आपका ध्यान चाहेंगे। दोस्तों ये कीवा की एग्रो 80 प्लस है जो पानी की रिटेंशन को बनाती है और साथ ही साथ पेनिट्रेशन को भी बूस्टअप करती है।
और इसका इस्तेमाल हम सिंचाई के दौरान करते हैं, इसका इस्तेमाल अलग-अलग स्थिति में कहाँ करते हैं, कैसे और बेहतरीन तरीके से इसके फायदे होते हैं, हम इसे अगली स्लाइड्स में देखेंगे। दोस्तों आपको पता है कि हम कई क्षेत्र में भारत की जितनी भी कृषि की स्थिति है, हर कृषि में हम पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि हमने तो बातें की है कृषि किसानों के लिए और यही चीजें हम अप्लाई करने जा रहे हैं डोमेस्टिक लेवल पे भी। आप मूली का, गाजर का, टमाटर का, प्याज का, अदरक का, लहसुन का, जिन चीजों को आप अपनी क्यारी में स्थान दे रहे हैं, हंड्रेड परसेंट ये भी पौधे हैं और ठीक ऐसे ही स्थिति से ये भी गुजरते हैं, इनको भी वैसे ही चीजों का खतरा रहता है जो कि खेतों में हमें पौधों को जिस तरह के खतरे रहते हैं। तो अगर ये घरेलू स्तर पे एग्रो एट्टी का इस्तेमाल करके बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होगा। दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कीवा की एग्रो एट्टी प्लस ये पेस्टिसाइड की जो सरफेस टेंशन है उसमें कमी लाती है, और जब पेस्टिसाइड की जो सरफेस टेंशन है उसमें कमी आती है और पानी की सरफेस टेंशन बेतहाशा रूप से कम हो जाती है, तो आपके पौधे जो हैं इस एग्रो एट्टी को स्वीकार कर लेते हैं, मतलब पेस्टिसाइड की इफेक्टिवनेस को बढ़ा देती है और आपको ओवरऑल जो है एक बेहतरीन यील्ड का यानी कि क्रॉप्स का फायदा होता है। आगे और भी इससे हम बेहतरीन तरीके से समझे दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि इस प्रोडक्ट्स के अंदर 80% नॉन आयनिक इंग्रेडिएंट्स होते हैं, 80% नॉन आयनिक इंग्रेडिएंट्स हैं, और इसी की वजह से हमने इस फॉर्मुलेशन का जो कि अपने आप में विश्व स्तरीय जो है अनूठा एग्जाम्पल है, ऐसी कृषि जगत की एक फॉर्मुलेशन है जो काफी दुर्लभ है और बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है कृषि के क्षेत्र के लिए। सरफेक्टेंट की बात करें तो 20% इनर्ट इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि इसकी खूबसूरती को और भी ज्यादा बेहतरीन करते हैं। दोस्तों ये प्रोडक्ट्स जो है मिरेकल्स हैं, ये प्रोडक्ट्स जो है लाजवाब है, और कृषि चाहे खेतों में किसान अपने पौधों को बेहतरीन तरीके से इस एग्रो एट्टी का लाभ पहुंचा रहा है, या आप अपने घरों में लगे हुए क्यारियों में जो पौधे हैं उसे आप इस एग्रो एट्टी का फायदा पहुंचा रहे हैं। दोनों ही प्रयास अपने आप में सराहनीय है, दोनों ही प्रयास अपने आप में रिजल्ट ओरिएंटेड है और इसके लिए आपको ज्यादा परेशान नहीं होना है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इसका इस्तेमाल कैसे करें। बहुत आसान तरीका है दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप पेस्टिसाइड के साथ करेंगे, फर्टिलाइजर के साथ काम करेंगे, वीडीसाइड के साथ काम करेंगे और हर्बिसाइड के साथ आपको इसे मिक्सअप करना है। किस मात्रा में आप इसे मिक्सअप करेंगे उसके बारे में आपकी नजर में चाहूंगा कि स्लाइड्स की तरफ हो। तो दोस्तों अगर मात्रा की बात करें तो ये मात्रा आपकी होती है, अगर आप फर्टिलाइजर के साथ, इंसेक्टिसाइड के साथ और फंगीसाइड के साथ अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये मात्रा बहुत ही कम होती है, 5 ml की जरूरत होती है, 15 लीटर पेस्टिसाइड के साथ अपने आप में पर्याप्त होता है और इस मिश्रण को आप अपने पौधों पे इस्तेमाल कर सकते हैं, 100% आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। दूसरी चीजें होती हैं जो अगली स्लाइड में मैं आपको बताने का कोशिश कर रहा हूं, ये दूसरी चीजें हैं दोस्तों, ये दूसरी चीजें मैं आपको बता दूं कि अगर आप हर्बिसाइड के साथ आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो सेम मात्रा जो है लेनी है, 5 ml की मात्रा 15 लीटर जो है हर्बिसाइड के साथ मिला करके आपको इसका इस्तेमाल करना है और वो फायदा आपके पौधों को 110% मिलती है। तीसरी बातें जो हम सिंचाई के दौरान इस्तेमाल करते हैं उसे मैं बताने के लिए अगली स्लाइड्स में हम चलेंगे, देखते हैं कि वो चीजें क्या है। तो दोस्तों जब आपको पता है आपके पास बड़े-बड़े खेत होते हैं, एकर्स ऑफ जमीन होती हैं, तो उन्हें आपको बहुत ज्यादा सिंचाई की जरूरत होती है। तो उस सिंचाई के लिए अगर मैं मान लूं कि एक एकड़ जमीन के लिए 80 लीटर पानी की जरूरत अगर होती है, तो इस 80 लीटर पानी में सिर्फ और सिर्फ 160 एम एल कीवा की एग्रो एट्टी का आप जो है मिश्रण बना दीजिए। जी हाँ दोस्तों, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, 1 एकड़ लैंड के लिए अगर 80 लीटर पानी की जरूरत होती है तो 160 एम एल कीवा की एग्रो एट्टी डालिए, अपने आप में एक बहुत ही जबरदस्त चीज तैयार हो जाएगी। और 1 एकड़ का मतलब है 43,560 स्क्वायर फीट की जमीन, उसके लिए 80 लीटर पानी की जरूरत और उसके लिए 160 एम एल महज जो है एग्रो एट्टी की जरूरत होती है। और अगर आपने इस मिश्रण को आप अपने खेतों में स्प्रेड किया तो हो सकता है जो आपकी पूरे इस सीजन के दौरान 3 से 4 जो है बार सिंचाई की जो जरूरत पड़ती है, हो सकता है एक सिंचाई जो है, एक सिंचाई का पैसा, एक सिंचाई का मेन पावर, एक सिंचाई की एनर्जी और एक सिंचाई के लिए जो विधि व्यवस्था होती है, उन तमाम ही चीजों को आप शेप कर सकते हैं। सो आप अपनी खेती को बेहतरीन कर सकते हैं, घरेलू स्तर पे भी इसका फायदा आपके पौधों को मिल सकता है। और ये सारी चीजें दोस्तों अगर आप करते हैं तो हम आपको बता दें कि आप एक ऐसी स्थिति में आते हैं दोस्तों जो 100% रिजल्ट ओरिएंटेड है। सो हुई ना आपकी बात, आपके मकसद की बात, आपके भोजन तक सलाद की पहुंचाने की व्यवस्था मैंने कर दी। अब मैं देखना चाहता हूं कि हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो अपने अपने घरेलू स्तर पे, अपने बालकनी में, अपने घर की छतों पे, अपने क्यारियों में डोमेस्टिक एग्रीकल्चर की व्यवस्था करते हैं और अपने ही घरों से उत्पादित होने वाली जो हमारी जो सलाद की जो रेसिपी है वो अपने ही घरों से लेने वाले हैं। सो कितने लोग तैयार हैं होम बेस्ड एग्रीकल्चर को एडॉप्ट करने के लिए? आपके जवाब में चाहूंगा, आपकी जवाब की बारिश होनी चाहिए, क्योंकि ये जवाब की बारिश ही इस बात का संकेत है कि आप इस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए तैयार है। जी हाँ दोस्तों, मैं देख सकता हूं कि बहुत सारे लोगों ने जो है रिप्लाई किया है। I appreciate your effort. और जितने भी लोगों ने आज इस सेशन को सुना, एंजॉय किया, उनके इस पेशेंस को, उनके जज्बे को, और आप सबों ने जो मुझे सम्मान दिया उसके लिए आपकी तहे दिल से मैं आभार प्रकट करता हूं। और 100% I appreciate your effort. और पुनः से सारे लोगों का मैं यहाँ पे अभिनंदन करता हूं इस तरह की वेबिनार को ज्वाइन करने के लिए। और अब हम चलेंगे हमारे सेशन के जो थर्ड स्पीकर है उनके पास और उन्हें हम आमंत्रित करेंगे। लेकिन इससे पहले जितने भी लोगों ने इस सेशन को ज्वाइन नहीं किया है, यूट्यूब पे, फेसबुक पे ज्वाइन कीजिए, मल्टीपल टैगअप कीजिए, रिप्लाई कीजिए और अपने जीवन को बेहतरीन बनाने का कोशिश कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय कीवा। और अब हमारे इस सेशन की अगली कड़ी की जो स्पीकर है मिस्टर हरीश ठाकरा जी की तरफ हम बढ़ेंगे। सो हरीश ठाकरा जी, आपका स्वागत है। Over to you Harish ji.
Ji, thank you very much sir.
अरे
आवाज आ रही है sir?
Yes yes perfect please.
Ji, thank you very much sir. और जैसा हमने आज स्टार्टिंग में बात किया था, आज का जो सेशन है वो होने वाला है एक ऐसा सेशन जो आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने में हेल्प करेगा। और मुझे पूरा उम्मीद है, पूरा भरोसा है कि जो चीज आपको प्रदीप जी ने बताया, बुलंदी की तरफ कैसे बढ़ना है। दोस्तों, अगर बुलंदी पे जाना है तो बुलंदी पे जाने का एक ही रास्ता है, जब बुलंदी की तरफ आप आगे बढ़ेंगे, जैसे बाज बढ़ा, उसको अपनी लाइफ को बड़ा करना था, तो बुलंदी की तरफ जब आप बढ़ेंगे तो आपकी लाइफ के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम आएंगी, समस्याएं आएंगी। तो अगर बुलंदी पे पहुंचना है, टॉप पे जाना है, सक्सेस पानी है कीवा के अंदर, तो जो स्ट्रगल काम करने में आते हैं उनको फेस कीजिए, अपने गोल पे फोकस रखिए। क्योंकि जैसा प्रदीप जी ने बताया था कि हम जिस चीज पे फोकस करते हैं, हम जिस चीज के ऊपर फोकस करते हैं, चाहे हमारी प्रायोरिटीज हो या हमारी स्ट्रगल हो, अगर हम स्ट्रगल को करते रहे लेकिन स्ट्रगल के साथ साथ हमारा जो फोकस है वो हमारे गोल पे रहे, लक्ष्य पे रहे, तो उससे हम लगातार हमें इंस्पिरेशन मिलता रहेगा, मोटिवेशन मिलता रहेगा और हम काम करते रहेंगे। तो बुलंदी पे जाना है, फेस the struggle, अपने सपने पे फोकस कीजिए, लगातार एक्शन करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। तो बात करते हैं आगे, प्रदीप जी ने, सत्या जी ने आपको बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन जानकारी दिया, उसके लिए मैं चाहूंगा फिर से एक बार आप सत्या जी का, प्रदीप जी का thank you करें। और मैं आगे बढ़ता हूं सर। और अगेन दिवाली का सीजन है तो पूरी कीवा मैनेजमेंट की तरफ से, करण गोयल जी की तरफ से, हमारी ट्रेनिंग टीम की तरफ से आप सभी लीडर्स को, डिस्ट्रीब्यूटर्स को एक बहुत ही happy Diwali, happy Govardhan Puja, happy Bhaiya Dooj, happy Vishwakarma Puja. और जैसे हमने बात किया था कि हमें इनकम, जैसा सत्या जी ने बताया, हम सलाद क्यों नहीं खा पाते, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे पास इनकम का प्रॉब्लम है। तो अभी महीना है त्योहारों का, फेस्टिवल्स का, दिवाली मंथ है, तो दिवाली मंथ में आपकी इनकम को बढ़ाने के लिए, आपकी इनकम, इनकम को शानदार करने के लिए, ज्यादा इनकम आपके पास पहुंचे, उसके लिए कीवा इंडस्ट्री ने बहुत ही शानदार फेस्टिवल बोनांजास निकाले हैं, जिसमें सबसे पहले जो बोनांजा आपको मैं बताने वाला हूं, सबको पता है इसके बारे में, वो है हमारे तीन प्रोडक्ट्स हैं। पहला है कीवा का हिमालयन बेरी जूस, दूसरा कीवा फेमिनाइन ड्रॉप और तीसरा कीवा एग्रो 80 प्लस, जिसके बारे में आपको सत्या जी ने बहुत शानदार तरीके से बताया कि ये प्रोडक्ट है जिसको आप अपने घर में इस्तेमाल करके अपने लिए, अपने, अपने जो आपकी आप होम फार्मिंग करते हैं उसमें आप इस, इसको इस्तेमाल करके अपने घर में जो अभी फूल लगाते हैं, पौधे लगाते हैं, फसल लगाते हैं, उसमें इसका इस्तेमाल करके और किसानों भाई भाइयों को इसका इस्तेमाल करवा के आप अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। और जो एग्रो बात करें ऑर्गेनिक फार्मिंग, उसकी तरफ भी हम बढ़ सकते हैं। तो हमारे पास तीन प्रोडक्ट्स हैं, कीवा का Himalayan berry juice, Keva feminine drop और कीवा एग्रो 80 प्लस। और इस सब तीनों के ऊपर ऑफर है 20 नवंबर तक, यानी आज 15 नवंबर है, हमारे पास आज के बाद ही 5 दिन का समय बाकी है। अगर आप एक परचेजिंग करते हैं तो आपको मिलेगा दो फ्री, क्योंकि कीवा के अंदर लाइफ टाइम चलता ऑफर 1+1, लेकिन फेस्टिवल बोनांजा है कि अगर आप एक कीवा का हिमालयन बेरी या एक कीवा का फेमिनाइन ड्रॉप या एक कीवा का एग्रो 80 प्लस को परचेज करते हैं तो आपको एक की बजाय दो फ्री मिलेगा। Buy one get one two, offer valid है 20 नवंबर 2020 तक, तो 5 दिन का समय है। और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि हिमालयन बेरी जूस की बात करें या बात करें फेमिनाइन ड्रॉप का या बात करें एग्रोटी प्लस का, ये तीनों प्रोडक्ट अपने आप में लाजवाब है, शानदार है। हमारी एक हमारी हेल्थ को बूस्टअप करता है, एक महिलाओं के संपूर्ण स्वास्थ्य को बेहतर करता है, और तीसरा है एग्रीकल्चर या जो हम खेती करते हैं उसके अंदर बेहतर रिजल्ट देने के लिए इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं और करवा सकते हैं और अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। तो दूसरा ऑफर जो आपके सामने आप सबको पता है, अगेन दिवाली मंथ है तो दिवाली के अंदर बिगेस्ट दिवाली ऑफर आपके लिए है। अगर कोई भी कीवा का डिस्ट्रीब्यूटर 20 नवंबर तक अपनी आईडी पे 2000 बीपी की बिलिंग करवा लेता है तो उसको एक डेली प्लस टैबलेट बिल्कुल फ्री मिलेगा। 20 नवंबर 2020 तक 2000 बीपी करवाने पे आपको मिलेगा डेली प्लस टैबलेट बिल्कुल फ्री। लेकिन अगर आप आगे और काम करते हैं और 30 नवंबर 2020 तक अगर आप 4000 बीपी की अपनी आईडी में बिलिंग करवा लेते हैं तो आपको एक और मिल जाएगा फ्री प्रोडक्ट, और उसका नाम है कीवा का बहुत ही शानदार प्रोडक्ट जिसका नाम है Keva bone and joint health tablet. 30 नवंबर 2020 तक 4000 बीपी करवाने में अपनी आईडी पे आपको मिल जाएगा additional Keva bone and joint health tablet बिल्कुल फ्री। और इसके बाद जब हमारी क्लोजिंग होती है 5 दिसंबर तक अगर आप अपनी आईडी के ऊपर 6000 बीपी की बिलिंग करवा लेते हैं तो आपको एक और बहुत शानदार प्रोडक्ट कीवा का, और वो है कीवा का ट्रिपल स्टेम सेल पाउडर, वो भी आपको एब्सोल्युटली फ्री मिल जाएगा। यानी अगर आप इस इस सीक्वेंस में अपनी बिलिंग करवाते हैं 20 तारीख तक 2000 बीपी, 30 तारीख तक 4000 बीपी और 5 दिसंबर तक अगर आप 6000 बीपी कर लेते हैं तो आपको ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए का डेली प्लस, 4000 रुपए का bone and joint health tablet और 6000 रुपए का ट्रिपल स्टेम सेल पाउडर बिल्कुल फ्री मिलेगा। तो इसका भी बेहतर फायदा उठा के आप अपने इनकम को, अपने जो प्रोडक्ट की रेंज है उसको बढ़ा सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि जो भी कीवा का डिस्ट्रीब्यूटर 5 दिसंबर 2020 तक इस क्राइटेरिया को पूरा करता है, 6000 बीपी कर लेता है, उसको मौका मिलेगा to participate in lucky draw. Lucky draw होने वाला है क्लोजिंग के बाद, और लकी ड्रॉ जो होगा उसमें वो लोग पार्टिसिपेट कर पाएंगे जो 5 दिसंबर से पहले अपनी आईडी पे 6000 बीपी का बिलिंग करवा लेंगे। तो अगर आप अपनी आईडी पे 6000 बीपी का बिलिंग करवाते हैं then you will be eligible to participate in the lucky draw. और लकी ड्रॉ के अंदर जो पहले 10 विनर होंगे, फर्स्ट 10 जो विनर होंगे, उनको मिलेगा पचास हजार रुपए कैश अपनी कार खरीदने के लिए, स्कूटी खरीदने के लिए या बाइक जो भी आप खरीदना चाहते हैं उसके लिए पहले 10 विनर्स को मिलेगा पचास हजार रुपए का लकी ड्रॉ। उसके अलावा जो नेक्स्ट 50 लोग होंगे, नेक्स्ट 50 को मिलेगा एक दस हजार रुपए की वैल्यू का एक ब्रांडेड स्मार्टफोन। तो ये ऑफर आपके लिए है क्योंकि दिवाली के महीने में क्या होता है, हम गिफ्ट्स देते हैं। तो आप आप ये मानिए ये आपके लिए गिफ्ट्स है कीवा इंडस्ट्री की तरफ से। अगर आप 5 दिसंबर 2020 तक अपनी आईडी पे 6000 बीपी बिलिंग करवा लेते हैं तो आप इस लकी ड्रॉ में पार्टिसिपेट करेंगे और पहले टेन, टेन विनर्स को मिलेगा पचास हजार रुपए कैश, कार, बाइक या स्कूटी परचेज करने के लिए, और नेक्स्ट 50 विनर्स को मिलेगा दस हजार रुपए वैल्यू का एक ब्रांडेड स्मार्टफोन। आगे बढ़ते हैं सर, बात करते हैं कुछ और ऑफर्स के बारे में। और अगेन दिवाली का महीना है, ऑफर्स की बरसात है और ऑफर है नया एरिया स्टॉक पॉइंट खोलने के ऊपर। अगर आप 20 नवंबर 2020 तक, 20 नवंबर 2020 तक अगर आप पचास हजार रुपए की वैल्यू के साथ एक नया एरिया स्टॉक पॉइंट ओपन करवाते हैं तो स्टॉक पॉइंट को ओपन करवाने वाले को और स्टॉक पॉइंट लेने वाले दोनों को, स्पॉन्सर को और जो डिस्ट्रीब्यूटर, नया डिस्ट्रीब्यूटर हमारा स्टॉक पॉइंट लेने वाला है, उन दोनों लोगों को मिलेगा टेन परसेंट कीवा वेलनेस ड्रॉप बिल्कुल फ्री। बीस नवंबर 2020 तक पांच हजार पचास हजार रुपए के साथ अगर आप एरिया स्टॉक पॉइंट लेते हैं तो स्टॉक पॉइंट खुलवाने वाले को यानी स्पॉन्सर को और स्टॉक पॉइंट लेने वाले दोनों को मिलेगा टेन परसेंट वैल्यू का वेलनेस ड्रॉप बिल्कुल फ्री। ये है हमारा offer on new area stockist. इसके अलावा एक बहुत ही शानदार ऑफर है, दिवाली स्पेशल ऑफर अगेन, और ये है नया सुपर स्टॉक पॉइंट ओपन करने के लिए। अगर कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर, कोई भी हमारा लीडर एक नया सुपर स्टॉक पॉइंट ओपन करवाता है क्लोजिंग से पहले, तो स्पॉन्सर को मिलेगा एक बहुत ही शानदार फुल एचडी प्रोजेक्टर जिसका वैल्यू होगा कम से कम तीस हजार रुपए का। और जो डिस्ट्रीब्यूटर या जो भी इंसान हमारा सुपर स्टॉक पॉइंट लेगा उसको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट वैल्यू का वेलनेस ड्रॉप बिल्कुल फ्री। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किसी को दस लाख रुपए से हमारा सुपर स्टॉक ओपन करवाते हैं जिसमें उसको मार्जिन मिलेगा फोर पॉइंट फाइव परसेंट का, तो सुपर स्टॉक पॉइंट ओपन करवाने वाले को यानी जो स्पॉन्सर होगा उसको मिलेगा एक ब्रांडेड प्रोजेक्टर बोस का एचडी, फुल एचडी, जिसमें आप यूट्यूब के माध्यम से अपने लैपटॉप से, कंप्यूटर, अपने मोबाइल से भी आप उस प्रोजेक्टर के अंदर स्क्रीन शेयर कर सकते हैं। उसके अलावा जो इंसान हमारा सुपर स्टॉक पॉइंट लेगा उसको मिलेगा टेन परसेंट वैल्यू का, यानी अगर बात करें दस लाख का दस परसेंट तो उसको एक लाख रुपए का जो वेलनेस ड्रॉप है हमारा वो बिल्कुल एक्स्ट्रा फ्री मिलेगा। तो ये चार ऑफर आपके लिए बहुत शानदार है, बहुत बेहतरीन है। इनका फायदा उठा के हम कहीं ना कहीं अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। और जो हमारी प्रॉब्लम है, बहुत से लोगों की प्रॉब्लम है मनी, पैसा, उस दिक्कत को हम दूर कर सकते हैं, अपनी इनकम को शानदार बना सकते हैं। तो अगेन मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, जैसा हमने बात की आज, लाइफ को ट्रांसफॉर्म करना है, जिंदगी को बदलना है, कुछ पाना है तो हमें अपनी इनकम को बढ़ाना है। फिजिकल वर्ल्ड की बात करते हैं, फिजिकल वर्ल्ड के अंदर अपनी ड्रीम्स को पूरा करने के लिए वी नीड मनी, हमें पैसे की जरूरत होती है। और पैसा कमाने के लिए कीवा इंडस्ट्री ने इस दिवाली महीने में आपके लिए बहुत शानदार ऑफर्स दिए हैं। और सिर्फ ऑफर्स की बात नहीं, उसके अलावा भी कीवा का जो बिजनेस प्लान है, यूएसपी है, बहुत शानदार है, तो उसका बेनिफिट लीजिए, इसका मैक्सिमम फायदा उठाइए, लोगों को फायदा उठवाइए, इनकम को बढ़ाइए। और जैसा बात किया प्रदीप जी ने, अगर कुछ बड़ा करना है, बुलंदी पे जाना है, टॉप पे जाना है, तो एक अपना ड्रीम बनाइए, अपना एक सपना बनाइए और सपने को फॉलो कीजिए, उस पर काम कीजिए। और जब काम करेंगे तो जो प्रॉब्लम आती है उनको फेस कीजिए, उनका सामना कीजिए। और जब तक आपका सपना पूरा ना हो जाए डटे रहिए, टिके रहिए, क्योंकि टिकना ही सफलता की गारंटी है। अगर आप क्विट कर देंगे तो आप कभी सफल नहीं हो पाएंगे। और इसलिए बोला जाता है हमेशा Winner never quit and quitters never win. और हम सब लोग, मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी लोग विनर हैं। क्या आप विनर हैं या लूजर हैं? और मुझे पूरा हंड्रेड परसेंट भरोसा है कि आप लोग विनर हैं और विनर कभी क्विट नहीं करते, वो परसिस्ट करते हैं, वो लगातार टिके रहते हैं, काम करते रहते हैं, क्योंकि उनको पता है दैट स्ट्रगल, चुनौतियां, challenges is part of life. जब तक जिंदगी है समस्याएं आएंगी, जब काम करेंगे तो समस्याएं आएंगी, लेकिन हमें समस्याओं का सामना करना है, उन चुनौतियों से घबराना नहीं है। फेस द चैलेंज, लगातार टिके रहिए, काम करते रहिए, ऑफर्स का मैक्सिमम बेनिफिट उठाइए, फायदा लीजिए और अपने सपनों को पूरा कीजिए। Thank you, thank you very much. और मीटिंग को वाइंड अप करने के लिए मैं फिर से एक बार इनवाइट करना चाहूंगा प्रदीप सिंह राठौर जी को। Pradeep sir, welcome sir again. मैंने बस आपके जो पॉइंट्स हैं उनको मैंने वाइंड अप किया है, समराइज किया है। अगर सफलता पानी है, बुलंदी पे जाना है तो अपने ड्रीम से फोकस कीजिए और जो चैलेंज आते हैं उनका सामना कीजिए, और जब तक सपने पूरे ना हो जाएं टिके रहिए, क्योंकि टिकना ही सफलता की गारंटी है। Thank you, thank you much. Pradeep sir, over to you.
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हरीश जी, बहुत ही जबरदस्त तरीके से आज आपने बता दिए कि कीवा इंडस्ट्रीज ने किस तरीके से दोनों हाथ फैला के कीवा इंडस्ट्रीज के और हमारी कंपनी के सीईओ डॉक्टर करण गोयल जी ने किस तरीके से शानदार और शानदार और जबरदस्त ऑफर आप लोगों के लिए निकाले हैं। और आज की इस ट्रेनिंग में आप लोगों को बहुत सारी अच्छी जानकारियां प्रोडक्ट के बारे में भी आपको जानने को मिला और सत्य प्रकाश जी ने कितने बेहतर तरीके से आपको बताया होम बेस्ड फार्मिंग आपको किस तरीके से करनी है। कोई ट्रैक्टर नहीं, कोई मैन पावर नहीं, कोई harrow, cultivator, thresher, pesticide, insecticide, weedicide, fungicide की कोई जरूरत नहीं। किस तरीके से ऑर्गेनिक फार्मिंग करके अपने घर में किस तरीके से आप शुद्ध खाना ले सकते हैं, शुद्ध सब्जियां ले सकते हैं और किस तरीके से आप अपनी हेल्थ को बेहतर रख सकते हैं। ये सारी चीजें आपकी हेल्थ से जुड़ी हुई हैं। आपकी हेल्थ अच्छी और उस तरीके से आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए मैंने कुछ आपको बताया और किस तरीके से हरीश जी ने आपके बिजनेस को बेहतर बनाने के लिए किस तरीके से ऑफर्स को, रिवॉर्ड अवार्ड को आप अचीव करते हो, ये सारी जानकारी एक पावर पैक प्रोग्राम आपको लगा। सबसे पहले तो जितने भी लोग मुझे अभी जूम के ऊपर सुन रहे हैं, फेसबुक के ऊपर, सबसे पहले मैं चाहूंगा आपने तीनों सेशन को अटेंड किया, ओवरऑल आप पिछले एक घंटे पंद्रह मिनट से हमारे साथ जुड़े हुए। सबसे पहले तो ये बता दीजिए आज की ये जो ट्रेनिंग है वो पूरी ट्रेनिंग आपको कैसी लगी, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं। फेसबुक के ऊपर भी जितने लोग हमें सुन रहे हैं और अभी यहाँ पर जितने भी लोग सुन रहे हैं, प्लीज एक बार एक मिनट का समय आप लोगों को दिया जाता है, आप लोग रिप्लाई करके जरूर बताइए, जहां पे भी आप सुन रहे हो ज्यादा से ज्यादा रिप्लाई करके बताइए कि आज की ट्रेनिंग आपको कैसी लगी और आज की ट्रेनिंग से आपको क्या आप बोलना चाहते हैं इस ट्रेनिंग के बारे में। आपको एक मिनट का समय मैं देता हूं और हम लोग भी आपके रिप्लाई को यहाँ पर देख रहे हैं क्या क्या आप लोग लिख रहे हैं। बहुत सारे लोग लिख रहे हैं शानदार नॉलेज सर, जबरदस्त, शानदार, बहुत इंफॉर्मेशन मिली, शानदार प्रदर्शन, अमेजिंग, ग्रेट नॉलेज। बहुत सारे लोग अलग अलग तरीके से, मैं देखना चाहता हूं कितने लोग यहाँ पे रिप्लाई करते हैं और हम देखें। बहुत सारे लोग एकदम जबरदस्त, आज बहुत कुछ नया सीखने को मिला, बहुत सारे लोगों को ऑसम लिख रहे हैं, क्या बात है, बिंदास, कुछ लोग लिख रहे हैं बिंदास, क्या बात है, क्योंकि हर जगह के अलग अलग स्टेट के अलग अलग लीडर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो हर किसी का अपनी चीज अप्रिशिएट करने का जो तरीका है वो अलग अलग तरीके का है।
अलग होता है।
बहुत अलग अलग तरीके से लोग रिप्लाई कर रहे हैं।
बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त तरीके। थैंक यू सो मच आप लोग इतने।